घास को निकाल देता है ताकि बाज का बच्चा उसमें कंफर्टेबल ना हो सके, क्योंकि अगर वो घोंसले में कंफर्टेबल हो गया तो वो वहीं रहना पसंद करेगा। लेकिन बाज ऐसा कभी होने नहीं देता। बाज एक पक्षी है और उसे भी ये बात पता है कि there is no growth in comfort zone. लेकिन हम इंसान होने के बावजूद भी कई सारे लोग इस बात को समझते ही नहीं कि आप जितना ज्यादा कंफर्ट जोन में रहेंगे, आपकी लाइफ आने वाले टाइम में उतनी ही ज्यादा अनकंफर्टेबल हो जाएगी। लेकिन सिर्फ ये एक ऐसी सीख नहीं है जिसे आप बाज के जीवन से सीख सकते हो। उसके जीवन से आपके जीवन में उतारने के लिए पांच बहुत महत्वपूर्ण सीख है जो आपको एक सफल इंसान बना सकती है। बाज हमेशा अकेला उड़ता है और बाकी पंछियों के मुकाबले सबसे ऊंचाई पर उड़ता है। वो या तो हमेशा अकेला उड़ेगा, कभी किसी चिड़िया या छोटे पंछियों के साथ नहीं उड़ेगा, या हमेशा दूसरे बाज के साथ उड़ान भरेगा। इससे हमें भेदभाव करने की सीख नहीं मिलती, बल्कि हमें ये सीखने को मिलता है कि हमेशा छोटी सोच वालों से दूरी बनाकर रखना चाहिए। बाज का विजन बहुत ज्यादा क्लियर होता है, बहुत ज्यादा स्ट्रांग होता है। वो अपने शिकार को पांच किलोमीटर दूर से ही देख सकता है और जब उसे एक बार अपना लक्ष्य दिख जाता है, उसके बाद रास्ते में चाहे कितनी भी मुश्किलें क्यों ना आए, वो अपने लक्ष्य को हासिल करके ही दम लेता है। और इससे हमें ये सीख मिलती है कि अपना विजन क्लियर रखो और उसे हासिल करने में फिर चाहे कितनी भी मुश्किलें क्यों ना आए, पीछे बिल्कुल मत हटो। बाज कभी मरे हुए जानवरों को नहीं खाता, वो हमेशा जिंदा शिकार करता है। इससे हमें ये सीखने को मिलता है कि जो हमारा पास्ट है वो मर चुका है। अपने पास्ट की पुरानी यादों को जो तुम्हें हमेशा तंग करती हैं, उन्हें वहीं रहने दो जहां उनकी जगह है। और तुम्हारे पास्ट की जगह है तुम्हारे पास्ट में, उसे वर्तमान में बिल्कुल भी जगह मत दो। बिल्कुल उसी तरह जिस तरह बाज भी कभी किसी मरे हुए जानवर को नहीं खाता। जब आंधी तूफान आते हैं, जब बारिश होती है, तो सारे पंछी छिपकर बैठ जाते हैं, डर जाते हैं, लेकिन बाज को बड़ा मजा आता है। जब तेज हवाएं चलती हैं तो बाज उन हवाओं के सहारे और तेजी से ऊपर की ओर उड़ता है और ऊपर उड़ते उड़ते वो बादलों से भी ऊपर पहुंच जाता है। और इससे हमें ये सीख मिलती है कि मुसीबत में मजा ढूंढो। नेपोलियन हिल ने भी एक बार कहा था कि हर बड़ी चुनौती अपने साथ एक बहुत बड़ा अवसर लेकर आती है, तो उस बाज की तरह तुम भी अपने अवसर को पहचानो। अगर अपनी जिंदगी में कुछ बड़ा हासिल करना है तो अपनी जिंदगी को एक तपस्या की तरह जीना सीखना पड़ेगा। अगर आम लोगों की तरह जियोगे तो आम चीजें ही हासिल होंगी। तो आशा करता हूं आज आपको बाज के जीवन से कुछ अच्छी बातें जरूर सीखने को मिली होंगी, जिन्हें आप अपने जीवन में जरूर उतार कर देखेंगे और उनका फायदा भी आपको डेफिनेटली मिलेगा। तो सकारात्मक सोच के साथ, जोश और जुनून के साथ अपने लक्ष्य की तरफ पॉजिटिवली बढ़ते रहिए, खुश रहिए और मुस्कुराते रहिए।
Yes, good evening everyone. Good evening, good evening everyone. So मेरी आवाज आ रही है क्लियर? एक बार जस्ट सब लोग पहले बताएँ, is audio video clear to everyone? उसके बाद में फिर अपना ये जो बेहतरीन सेशन आज आप लोगों के लिए लेके आए हैं, ठीक है, उसको शुरू करेंगे। सो, आ जाएँ भाई सब लोग। यस, गुड इवनिंग। यस, आइए जल्दी सब लोग ना। सो, भाई जस्ट एवरीवन कम फास्ट, जल्दी से जल्दी आए सब लोग। सबसे पहले बताइए एक बार ऑडियो वीडियो क्लियर है सभी को? Is my audio video clear to everyone? सभी को क्लियर है? उसके बाद अपना फिर से सेशन शुरू करेंगे। देखो बहुत बेहतरीन सेशन आज आप लोगों के लिए लेके आए हैं। सभी लोग जिस भी जिस भी ग्रुप में आप एडिड हैं, सभी जहां पर भी आप लोग कनेक्टेड हैं, वहां पर इस सेशन के बारे में यहाँ पे वो सब सब्जेक्ट्स आपके क्या हो सके, अप्लाई हो सके, आप उनको यूज कर सकें। सो एवरीवन जस्ट आ जाएं भाई सब लोग जल्दी से जल्दी। चलिए आइए भाई जल्दी। Yes, good evening everyone, good evening, good evening. हाँ, क्लियर हो, क्लियर हो रहा है सबको? कोई प्रॉब्लम तो नहीं आ रही है नेट वगैरह का कोई इशू किसी तरह का? लिंक में कोई वीडियो प्रॉपर चल रही है ना? तो जस्ट आ जाएं सब लोग भाई जल्दी। देखो उसके बाद फिर से हमने सेशन शुरू करेंगे। बहुत अच्छा सेशन आज आप लोगों के पास में जाने वाला है। बहुत सारे क्वेश्चन लेकर आ रखे हैं, ठीक है। हर एक सब्जेक्ट के मोस्टली आपके पास जितने भी सब्जेक्ट्स पॉसिबल हो सकते हैं civil Engineering में, from all the subjects we have tried कि भाई बेस्ट से बेस्ट क्वेश्चन आज आप लोगों के लिए प्रैक्टिस करवाए जाएं। सो बेसिकली मैराथन सेशन है आज आपके पास में। UKPSC JE एंड करोगे तो आप लोगों का कॉन्फिडेंस ग्रो करेगा। यस, आ जाएं सब लोग जल्दी। सो, देखो फिर से बिना कोई डिले किए हम आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं, जिसके लिए यहाँ पे मेनली आए हैं हम लोग। जस्ट इससे पहले यार सब लोग देखो सेशन को जरूर शेयर करना, जितने भी ग्रुप्स में आप लोग एडिड हैं, आपके सभी फ्रेंड जो आपका बेसिकली सेम एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, उन ना।
अब क्लियर है वॉइस या थोड़ा सा अब बताइए एक बारी, वॉइस क्लियर टू एवरीवन? ठीक है, वॉइस क्लियर है सबको? एक बार जरा जस्ट बता दीजिए एक बारी ना, voice clear now? Yes, good evening. Okay, so अब क्लियर है, चलिए ना। सो ना voice is clear now, voice is clear to everyone now. चलिए भाई अब चलते हैं आगे अपने पास में। देखो बेसिकली आज हर एक सब्जेक्ट के क्वेश्चन मैंने आपके पास डाले हैं, जिन भी ग्रुप्स में आप लोग एडेड हैं सभी में सेशन को जरूर शेयर करिएगा, ठीक है। क्राउड मैक्सिमम दिखना चाहिए आज आप, आप लोगों का यहाँ पे, जितना ज्यादा क्राउड दिखेगा उतना बेसिकली मोटिवेशन आएगा, उतने ही सेशन आप लोगों के सामने इस तरह के हम और भी लेके आते रहेंगे रेगुलर बेसिस पे। यस, नाउ अगर मैं आगे मूव करूं, सो आगे मूव करूं तो this is about the institution. ये कुछ, कुछ, कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन है हमारे बेसिकली इंस्टीट्यूट के बारे में, कुछ अवार्ड्स एंड यहाँ पे अचीवमेंट्स यहाँ पे शो करने की कोशिश की गई है। बेसिकली अच्छी एजुकेशन मिले आप सभी लोगों को, क्वालिटी सब्जेक्ट्स आपके दिए जाएं, यही रहता है हर एक टीचर का जो भी बेसिकली यहाँ पे Engineers Success में पढ़ा रहा होगा। And in the end this is some of the basic awards and achievements. इससे अलावा और भी बहुत सारी चीजें आएंगी। अभी बेसिकली आप लोग एई में जेई में सेलेक्ट होंगे तो और भी बेसिकली हमें कहीं ना कहीं अवार्ड, अवार्ड्स या फिर बेसिकली प्राउड फील करने का चांस दिलवाएंगे। यस, सो क्लियर है नाउ?
सो जस्ट सब लोग बने रहें, सब लोग बने रहें हमारे साथ में, बेसिकली क्वेश्चंस प्रैक्टिस करते रहें। आज बहुत बेहतरीन सेशन आप लोगों के पास में होगा। आप एक तरह से मान के चलिए कि this is pre UKPSC JE या फिर प्री UKPSC AE के जैसा आपके पास ये सेशन होने वाला है। Yes, good evening everyone, good evening. Yes, good evening everyone. So चलिए भाई एक बार बताइए सब लोग ही शुरू, शुरू करें। जो मेनली जो आपके पास में क्वेश्चंस का था आज, बेसिकली जो क्वेश्चन हमने यहाँ पे प्रैक्टिस करने हैं बहुत सारे, सो इस सेशन को शुरू करें। जस्ट एक बार कमेंट्स में थम्स अप करके बताएँ, अगर परमिशन है तो आगे बढ़ते हैं। फिर जो, जो मेनली आपके पास में यहाँ पे आज हमारा टारगेट है जिसके लिए हम यहाँ पे आए हैं, प्रैक्टिस करेंगे। मोर देन 100 प्लस क्वेश्चंस आज आपके पास में होंगे from all the subjects. Mix question आज आप लोगों को करवाए जाएँगे just for the revision purpose. So just एक बार कमेंट्स में बताएँ थम्स अप करके कि आगे बढ़ें, शुरू करें। Yes, good evening everyone, good evening. So बताओ शुरू कर दें? एक बारी कमेंट्स में बताइए जरा, सब लोग थम्स अप करके बताइए कि शुरू करें भाई आपके पास। चलिए, सो आ चुकी है आप लोगों के पास से कि यस सर, यस सर। बाकी लोग भी यार सब लोग पार्टिसिपेट करो भाई, ठीक है। कमेंट्स यहाँ पे रुकने नहीं चाहिए, कंटिन्यूसली कमेंट्स आपके पास यहाँ पे शो होते रहने चाहिए। चलिए ठीक है, स्टार्ट करते हैं नाउ, ठीक है, ओके। सो जैसे कि सब लोग बोल रहे हैं, चलो भाई अब सेशन स्टार्ट करते हैं। और देखो सेशन को शेयर भी जरूर करते रहना भाई, डोंट फॉरगेट टू शेयर। आपका जो बेसिकली मैंने बोला है क्राउड बढ़ते रहना चाहिए आज आपके पास में यहाँ पे। Number of student should be maximum. हर एक जो बेसिकली अभी तक आपके पास सेशन हुए सबसे मैक्सिमम क्राउड आज आपका उन सब सेशन के कंपैरिजन में यहाँ पे शो होना चाहिए। ओके चलिए फिर चलिए, सो फर्स्ट आपके पास में जो क्वेश्चन बेसिकली लेके आ रहे हैं, द वेरी फर्स्ट क्वेश्चन जो आपके सामने आ रहा है, yes the first question is this one, just answer this please. चलिए भाई शुरू हो जाइए बिल्कुल, अब विद इन सेकंड्स आंसर आने चाहिए आपके पास में सबके, जो भी बच्चे हैं जस्ट विद इन सेकंड्स आंसर करिए। जस्ट इसको कंसिडर करिए कि एक तरह से आपके पास एग्जाम चल रहा है, आपके सामने स्क्रीन पे क्वेश्चन आया और जैसे ही क्वेश्चन आया इंस्टेंटेनियसली उसका आंसर आपके पास आना चाहिए। चलिए शुरू करें answer, just answer this please. चलो शुरू हो जाइए भाई। देखो अगेन UKPSC JAE का क्वेश्चन है बेसिकली आपके पास में, just answer this. Yes first B, okay चलिए very good very good. So answer आ रहा है सभी का भाई, आंसर कर रहे हैं, क्या आंसर बता रहे हैं? बी आंसर बता रहे हैं, definitely yes. Concentrated permeability test will be suitable for the coarse grained soils, will be suitable for the coarse grained soils. Now next question की तरफ बढ़ते हैं बिना कोई डिले किए। देखो नेक्स्ट द क्वेश्चन आप लोगों के पास में आ रहा होगा। सो, सब लोग आंसर्स करते रहें, ठीक है। जस्ट विद इन सेकंड्स आपके पास आंसर आने चाहिए, इतनी प्रैक्टिस आपकी हो जानी चाहिए कि जैसे ही क्वेश्चन आया इमीडिएटली आपके पास आंसर निकलना चाहिए एकदम, ठीक है। सो यस नेक्स्ट पे चले भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास में है। नेक्स्ट द क्वेश्चन इज, चलिए इसका आंसर करिए जरा एक बारी। Dolerite is a type of, yes answer this please. Dolerite is a type of, चलिए भाई बताइए इसके बारे में। Dolerite is a type of, what kind of rock is dolerite?
Yes, answer this please. Dolerite किस तरह का रॉक होता है? आंसर ए आया, चलिए वेरी गुड। बाकी लोग भी पार्टिसिपेट करें, सभी लोग इसका आंसर करें बेसिकली, ठीक है। विद इन सेकंड्स आंसर आने चाहिए, ये तो बहुत क्रुशियल टाइम है, आपको ऑलरेडी सारे सब्जेक्ट्स रिवाइज हो जाने चाहिए। सो जैसे ही आ रहा है क्वेश्चन इमीडिएटली आंसर निकलना चाहिए उसका। चलिए वेरी गुड। सो आंसर बता रहे हैं भाई ए, यस सबको पता है dolerite is a kind of the igneous rock, dolerite is a kind of the igneous rock. चलिए बहुत बढ़िया, अगेन एसएससी में पूछा गया क्वेश्चन है आपके पास में। ओके सो नेक्स्ट पे चलते हैं भाई, let's move to the next to the question. Next to the question जो आप लोगों के पास में आ रहा है सामने, आ, चलिए सो थर्ड क्वेश्चन बेसिकली आपके पास में है। Third to the question will be what? Yes, answer this please, answer this please, बताइए इसके बारे में क्या होगा answer, what will be correct answer for this. तो सेशन को यार एंड तक अटेंड करिएगा, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन आज आप लोगों के पास में, एंड मैं इतना श्योर कर रहा हूँ नंबर ऑफ क्वेश्चंस तो आपको इन्हीं में से दिख जाएँगे आपके एग्जाम में, नंबर ऑफ क्वेश्चन दिख जाएँगे, एई या फिर आप जेई की तैयारी, जिसकी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, इसी में से क्वेश्चन दिख जाएँगे आपको। चलिए आंसर आ रहा है आपके पास में, यस करेक्ट है, the option is correct. Hydraulicity, hydraulicity of the hydraulic lime is mainly because of what? सबको ये चीज पता है किसकी वजह से होती है भाई आपके पास में, yes it is because of the clay. So the correct answer will be what? Clay होगा, clay will be the correct answer. Again a question of the SSC JE का क्वेश्चन है फिर से आपके पास में। चलिए so let's move, let's move to the next to the question. Next question आप लोगों के जो पास में आ रहा है भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन है, yes answer this please. Again देखिए आरआरबी जेई में पूछा गया क्वेश्चन था, आरआरबी जेई में पूछा जा चुका क्वेश्चन है। चलिए बताइए इसके बारे में, try to answer this. Which soil will take years and decades to undergo the full settlement after new building is constructed? Just apply the concepts and answer this please. Okay, Karan Rawat का आंसर सी है। चलिए वेरी गुड। यार सेशन को आप सब ग्रुप्स में भी शेयर करते रहें प्लीज, बीच बीच में देखो सबको जोड़ी यहाँ पे कनेक्ट करिए। देखो क्राउड हमने बोला था नंबर ऑफ स्टूडेंट्स दिखने चाहिए यहाँ पे, क्राउड शुड बी मैक्सिमम, ठीक है। एक टारगेट भी आपको बताया था, इट्स बीन अराउंड हंड्रेड, हंड्रेड के आसपास हमें पहुँचना है आज बेसिकली अपना जो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स को लेके। सो यस करेक्ट है, आपको सबको पता है it's will be what? Clay. Clay will take hundred of year, basically बहुत टाइम लग जाता है इसको ना फुल सेटलमेंट के लिए। चलिए सो नेक्स्ट पे चलते हैं भाई, let's move to the next of the question. Next question आप लोगों के जो पास में आ रहा है भाई, next question will be what? Yes answer this please. Again a question of the Uttarakhand AE का ही क्वेश्चन है, फिर से आपके पास में पूछा गया क्वेश्चन है, just answer this, answer this please. Refractory bricks resist, बताइए इसके बारे में। रिफ्रैक्टरी ब्रिक्स रेजिस्ट, चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया। हाई टेम्परेचर, चलिए सबको पता है ये चीज। Refractory, refractory means resistance to the temperature, resistance to the temperature. Yes, refractory brick means what? Resistance to the temperature. Okay, so correct है। चलिए भाई नेक्स्ट पे चलते हैं, let's move to the next to the question. Next question आप लोगों के जो पास में आ रहा है भाई, next question will be what? Yes, answer this please. Again SSC JE में पूछा गया क्वेश्चन है फिर से आपके पास में, Haryana SSC JE, just answer this. क्या आंसर आएगा भाई बताइए इसके बारे में एक बारी। In clamp burning the process at which angle, the process at which angle bricks are to be laid, बताइए जरा इसके बारे में एक बारी, answer this please, try to answer this. In clamp burning angle कितना लेके चलते हैं? What is the angle maintained? Yes David answer बता रहे हैं बी। चलिए ठीक है भाई, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। बाकी लोग क्या कहते हैं इसके बारे में? ओके, चलो सभी का आंसर आ रहा है, करेक्ट है। Yes, answer will be what? B. सबको पता है चीज कितना एंगल मेंटेन करके रखते हैं भाई, angle maintained will be what? 15 degree के आसपास एंगल आपका मेंटेन किया जाता है। सो ये सबको पता होना चाहिए point, this point should be known to everyone. Okay चलिए सो नेक्स्ट पे चलते हैं भाई, let's move to the next to the question. Next question आपके पास में जो आ रहा है, यस, सो नेक्स्ट है आपके पास में भाई, next question will be what? Yes, answer this please. Again Uttarakhand A 2013, बताइए आंसर इसके बारे में जरा एक बारी। The permeability of the following is very low, the permeability of the following is very low, क्या आंसर होगा इसका बताइए एक बारी। यार देखो सेशन को भी शेयर करते रहिएगा बीच में ना, शेयर जरूर करते रहिएगा ग्रुप्स में, आप जिस भी ग्रुप में कनेक्टेड हैं, एंड लाइक जरूर करना अगर अच्छा लग रहा होगा तो, चीजें समझ में आ रही होंगी तो। चलिए सभी का क्लियर है, yes this is clear to everyone, सबको पता है भाई परमेबिलिटी वेरी लो किसके केस में होती है आपके पास, क्ले के केस में। The permeability will be very very low, permeability will be very very low. चलिए ठीक है, सो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास में जो आ रहा है भाई, नेक्स्ट की तरफ चलें। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास में है, यस, सो नेक्स्ट पे बढ़ते हैं। अच्छा इसके बारे में बताइए, देखिए अगर आ, अभी क्लियर है, so is is it clear now? Yes अभी ठीक है। सो अभी क्लियर है सभी को, एक बार जस्ट बताइए, थोड़ा टेक्निकल इशू हो जाता है बीच बीच में ना। चलिए बता दीजिए एक बार, क्लियर है अभी ना? चलिए अभी क्लियर है, यस ओके। सो क्या आंसर होगा अभी बताइए, इसका आंसर करिए जरा। डायलेटेंसी और the submergence correction factor can be applied, can be applied, बताइए इसके बारे में, what will be correct answer for this? Again UP RVUNL JE का क्वेश्चन है 2016।
यस, ठीक है। सो अगर हम इसकी बात करें basically when you can apply this correction when n1 more than 15, when it will be more than 15, only then you can apply this particular correction. Okay, so next पे चलते हैं, let's move to the next to the question. भाई नेक्स्ट आपके पास में आ रहा है, चलो सबको ये चीज पता थी। सो नेक्स्ट है आपके पास में, नेक्स्ट विल बी व्हाट, इसके बारे में बताइए। SSC JE का क्वेश्चन है आपके पास में, just answer this, answer this please. चलिए बताइए इसके बारे में, बताइए एक बारी। Which of the following test are used for the testing of the tiles? Tiles के लिए कौन कौन से टेस्ट यूज किए जाते हैं, देखो क्या आंसर करोगे इसका। ठीक है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। चलिए ठीक है, option number D will be the correct answer, option number D will be the correct answer for this. So next पे चलते हैं, let's move to the next of the question. चलिए बहुत बढ़िया। सो क्या रहेगा भाई आपके पास में, डी, डी आंसर रहेगा करेक्ट ना यार। सेशन को शेयर करते रहिएगा भाई सब लोग, बीच बीच में शेयर करते रहिएगा। नंबर ऑफ स्टूडेंट्स यार एटलीस्ट हाफ सेंचुरी तो कराओ क्रॉस अब तक, इतनी देर हो गई सेशन जल्दी जल्दी, लगभग 50 तो क्रॉस कर जाना चाहिए था क्राउड अब तक आपके पास में। सो नेक्स्ट पे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास में जो आ रहा है भाई, next, yes answer this please, N W D A J E 2019, 2019 का क्वेश्चन है। आज क्राउड का आपको टारगेट बताया हुआ है कितना टच करके जाना है एटलीस्ट, अभी तक तो 50 प्लस हो जाना चाहिए था। देखिए क्या आंसर आएगा एक बार, just answer this please. The clay mineral responsible for the swelling property in the black cotton soil. चलिए ठीक है, बहुत बढ़िया, यस सबको पता है, answer will be what, C. The correct answer will be montmorillonite. The correct answer will be montmorillonite. Montmorillonite will be the correct answer for this. Okay, so next पे चलते हैं, let's move to the next to the question. So next question आपके पास में जो आ रहा है, next will be what, yes इसका आंसर करिए। The dimensions for the special shape of the clay bricks are given in, the dimensions for the special shape of the clay bricks are given in which code will be used for the special shape of the bricks? Again a question of SSC JE 2019. 2019, yes, just answer this please. चलिए वेरी गुड, मोस्टली सभी का आंसर भी है भाई, सबको पता होना चाहिए। इंडियन स्टैंडर्ड 6165 यूज किया जाता है स्पेशल शेप ऑफ ब्रिक्स के लिए, for the special shape of the bricks, याद रखना इंपॉर्टेंट कोड है, पूछा जाता है, नंबर ऑफ टाइम पूछा गया क्वेश्चन है यहां से भी। ओके चलिए बहुत बढ़िया, वेरी गुड। सो नेक्स्ट पे चलते हैं भाई, let's move to the next to the question. Next question है आपके पास में, next to the question will be what. चलिए इसके बाद में बताइए S J V N L J E 2018, बताइए इसका आंसर बताइए एक बार जल्दी, answer this please, answer this. Stones is placed along its natural bed so that the load is applied.
कर्ण रावत का आंसर बी है, ठीक है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। बाकी क्या कहते हैं? बी ठीक है, एट 90 डिग्री, अप्लाइड एट 90 डिग्री। चलिए ठीक है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। सो नेक्स्ट पे चलते हैं भाई, सबको पता है कितने पे अप्लाई करवाओगे, 90 डिग्री पे। यस, नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के पास में आ रहा है भाई। Next the question will be what, इसके बारे में बताइए। अगेन SSC JE क्वेश्चन है, देखिए आंसर क्या होगा, what will be the correct answer for this, what will be the correct answer for this? The cement paste is of normal consistency in Vickers apparatus if the rod penetrate by. Again एक अच्छा क्वेश्चन आप लोगों के पास फिर से, चलिए बहुत बढ़िया, वेरी गुड। तो the answer will be what, 33 से लेके 35 mm, 33 से लेके 35 mm will be the correct answer for this, will be the correct answer for this. Okay, so next पे चलते हैं भाई, let's move to the next of the question, let's move to the next of the question. Next पे चलते हैं भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास में क्या आ रहा है? Yes, answer this please, answer this. इसका आंसर बताइए एक बार। The equation of the flow net drawn by for the, uh, for plotting the flow of the fluids is based on what? क्या बोलते हैं इसको, किस स्लो पे बेस्ड है, किस स्लो पे बेस्ड है? जस्ट आंसर दिस। चलिए ठीक है, बहुत बढ़िया, यस करेक्ट है। Answer will be what, D, that is Darcy's law, Darcy's law. Okay, Darcy's law, ठीक है। सो नेक्स्ट आपके पास में जो क्वेश्चन आ रहा है भाई, next the question will be what, so the next question will be, yes, इसके बारे में बताइए एक बारी। Square root of the time fitting method is used to calculate, is used to calculate, क्या कैलकुलेट करने के लिए यूज करते हो? यस, आंसर दिस। चलिए ठीक है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। सो, सबको ये चीज पता है भाई किस लिए यूज करते हैं, that is use actually for the coefficient of the consolidation. CV के लिए यूज किया जाता है, square root of the time fitting method is use for the coefficient of consolidation. चलिए बहुत बढ़िया। यार देखो अगर सेशन अच्छा लग रहा है तो भाई बीच बीच में अपने कमेंट्स बताते रहना भाई, फीडबैक देते रहना, एक तरह से रिव्यू जैस, जैसा भी आपको चल, लग रहा है सेशन के बारे में, स्पीड, किसी तरह से क्वेश्चन का टाइम आपको ज्यादा चाहिए और थोड़ा स्पीड बढ़ानी है, whatever your views are, just अपना बेसिकली जो भी है उसको बताते रहिएगा, ठीक है। सो जस्ट लाइक करते रहना एंड अपना बेसिकली एक तरह से जो भी रिव्यूज है उसको बताते रहना कमेंट बॉक्स में, ठीक है। सो नेक्स्ट, नेक्स्ट अगर हम चले नेक्स्ट ऑफ द क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं भाई। यस, इसके बारे में बताइए एक बार, राजस्थान पीएससी का क्वेश्चन है। Yes, answer this, try to answer this. चलिए सी, ठीक है, चलो सबको पता है the answer will be what, cleavage. It is called as the cleavage, इसको क्लीवेबिलिटी कहते हैं बेसिकली ना। सो सभी को ये प्रॉपर्टी पता है। सो नेक्स्ट पे बढ़ते हैं, let's move to the next of the problem. Next, next problem जो आप लोगों के पास में है, नेक्स्ट विल बी व्हाट, ठीक है। नेक्स्ट आपके पास में आ रहा है भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन है, yes, the lowest water content at, at which, again UPRVNL JE का क्वेश्चन है फिर से, at which the soil can be completely saturated is called as what, क्या बोलते हैं इसको, क्या कहा जाता है, जस्ट आंसर दिस। चलिए बहुत बढ़िया आंसर बता रहे हैं सी, श्रिंकेज लिमिट, ठीक है, वेरी गुड, ओके। सो भाई नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं, let's move to the next to the question. Next question जो आप लोगों के पास में आ रहा है mainly, so next will be what, next problem है भाई, नेक्स्ट प्रॉब्लम विल बी व्हाट, इसके बारे में बता दीजिए एक बारी। For the construction of the structures under the water, which type of the lime will be used, which type of the lime will be used, किस तरह का लाइम आप मेनली यूज करोगे। चलिए ठीक है, बहुत बढ़िया, वेरी गुड आंसर सबको पता है भाई, what kind of the lime will be used, hydraulic lime will be used under water, hydraulic lime will be used. Which type of the lime will be used, hydraulic lime will be used. So next, अगर नेक्स्ट पे बढ़े हम, नेक्स्ट आपके पास में जो क्वेश्चन आ रहा है वही, यस, uh, इसके बारे में बताइए एक बार, आरआरबी का क्वेश्चन है अगेन आपके पास में 2019, just answer this, answer this please. Ship foot roller is most suitable for compacting, is most suitable for compacting, किसके लिए यूज करोगे बता दीजिए एक बार ना। कोहेजनलेस, कोर्स ग्रेन, कोहेसिव या फिर ग्रेवल्स।
चलिए वेरी गुड, आंसर सभी का करेक्ट है। Will be use for the cohesive soils, that will be use for the cohesive soils. किसके लिए यूज करेंगे? That will be use for the cohesive soils. Cohesive soils के लिए यूज करते हैं मेनली ना। ओके, सो नेक्स्ट पे बढ़ते हैं भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के जो पास में आ रहा है, नेक्स्ट विल बी व्हाट, इसका आंसर बताइए एक बार ना। The coefficient of the volume compressibility, coefficient of the volume compressibility MV has a unit of, has a unit of, क्या यूनिट रहती है मेनली इसकी ना, यूनिट बतानी है भाई, एमवी की यूनिट क्या रहती है, बता दीजिए आंसर। यस यस, क्या रहेगा आपके पास में? The correct answer will be what, D. चलिए सो नेक्स्ट आपके पास में जो मेनली है, सो आई थिंक अभी क्लियर है ना, या थोड़ा सा पता नहीं है नेट का क्या इशू है, आई थिंक कि शायद, बट आई थिंक अभी क्लियर है। इज इट क्लियर नाउ? चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई, next answer will be what, बताइए इसके बारे में एक बार जरा। देखो कितना important question, number of time this question has been asked, number of time this question has been asked, answer this please, answer this please. चलिए सभी को पता है the answer will be what, compact sandstone use किया जाता है किसके लिए? फायर रेजिस्टेंस के लिए, फायर रेजिस्टेंस के लिए। ओके सो नेक्स्ट पे बढ़ते हैं भाई, next will be what, yes the next will be what, next question आपके पास में जो है भाई, next question will be what, yes answer this please. UP RVNL JE 2019, 2019 का क्वेश्चन है, just answer this. According to the Indian standard soil classification system silt is symbolized with letter, किस लेटर से आप सिल्ट को सिंबलाइज करते हैं, बता दीजिए आंसर एक बारी। चलिए ठीक है, सबको पता है, यस ए एम यूज किया जाता है for the symbolization of the silt, silt के लिए। सो नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के जो पास में आ रहा है भाई, next question will be what, next है भाई आपके पास में, नेक्स्ट क्वेश्चन है, चलिए इसका बताइए एक बारी। The size of the modular brick again UP triple S C JE 2015, UP triple S C JE 2015, just answer this, answer this please.
बी, ठीक है, बहुत बढ़िया। 19 into 9 into 9 centimetre, 19 into 9 into 9 centimetre, B will be the correct answer. Okay, so next पे चलते हैं भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके जो पास में आ रहा है भाई, नेक्स्ट विल बी व्हाट। चलिए इसका आंसर बताइए यार, इसका ऑप्शन नहीं है यहाँ पे मेंशन, आपको क्या करना पड़ेगा, टाइप करके बताना पड़ेगा कितना आपका आंसर निकल के आ रहा है। You will have to just type, आपको टाइप करके बताना पड़ेगा कितना आपके पास में निकल कर आएगा, ठीक है। ऑप्शन नहीं दिया यहाँ पे, जस्ट इसको सॉल्व कर दीजिए। एमपी सब इंजीनियर 2015 का क्वेश्चन है, बताइए इसके बारे में जल्दी एक बारी। यहाँ पे ऑप्शन नहीं दे रखा है इसके लिए ना, सो टाइप करके बताना कितना आंसर आ रहा है। हाँ, the specific gravity of a saturated soil, याद रखना इंपॉर्टेंट पॉइंट है। सॉइल कैसी है आपके पास में, सॉइल इज सैचुरेटेड, सॉइल है आपके पास में सैचुरेटेड, ठीक है, जिसके लिए आपको क्या दिया है स्पेसिफिक ग्रेविटी 2.78 एंड वाटर कंटेंट कितना दे रखा है भाई, 17% दिया हुआ है। What will be the void ratio, what will be the answer for the void ratio. चलिए ठीक है, बहुत बढ़िया। 0.47, 0.47 यार सिंपल सी बात है, S C is equal to what, W G होता है, बट सॉइल कैसी है, सैचुरेटेड है, तो एस कितना हो जाएगा, S will be equal to 1, S will be equal to what, 1 हो जाएगा आपके पास में। यहां से E is equal to what, W into G, W कितना है 0.17 है, इंटू परसेंटेज में नहीं रखना है ना, डेसिमल में रखोगे तो 2.78 कितना निकल कर आ रहा है आपके पास में भाई, 0.47। चलिए ठीक है, बहुत बढ़िया, कितना आ रहा है आपके पास में, 0.47 is the value of the void ratio, is the value of the void ratio, that will be correct answer for the void ratio. चलो, so this is clear to everyone, सभी को ये चीज पता है। नाउ नेक्स्ट पे चलते हैं भाई, let's move to the next to the question, let's move to the next to the question. Next आपके पास में जो आ रहा है भाई, चलिए इसके बारे में बताइए। During slaking process the volume of the lime, HP SSC JE का क्वेश्चन है, एचपी SSCJE का क्वेश्चन है, answer this please. Slaking process में वॉल्यूम का क्या होता है? चलिए ठीक है, बहुत बढ़िया, सबको पता है कि भाई क्या होता है, volume will increase, volume will increase. आपको बताया भी था इसका डाटा लगभग 227% के आसपास, यानी कि 2.27 टाइम्स तक इंक्रीज कर जाती है। चलिए ठीक है, बहुत बढ़िया। सो नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं भाई। नेक्स्ट द क्वेश्चन आपके जो पास में आ रहा है, नेक्स्ट विल बी व्हाट। चलिए इसका आंसर बताइए, answer this please, answer this please, what will be the answer for this? A coarse grain soil has a void ratio of 0.78, ठीक है, स्पेसिफिक ग्रेविटी दे रखी है आपको 2.69 दिया है। सो आपसे क्या पूछ रहा है भाई, ये क्रिटिकल ग्रेडियंट पूछ रहा है, क्रिटिकल ग्रेडियंट पूछ रहा है at which the quicksand condition will occur, at which the quicksand condition will occur, जिस पर आपके पास में क्विकसैंड कंडीशन आपको देखने को मिलेगी। आंसर दिस, ए, चलिए ठीक है, बहुत बढ़िया। यार सभी को पता है क्रिटिकल ग्रेडियंट जिस पर क्विक सैंड कंडीशन होती है, IC formula will be what, G minus one upon one plus E, G minus one upon one plus E. Just put the values here. G कितना है आपके पास में भाई, 2.69 माइनस वन अपॉन में वन प्लस 0.78। अगर आप इस वैल्यू को सॉल्व करोगे आपके पास में लगभग कितना निकल कर आएगा, answer will be what, 0.94 के आसपास आपके पास आंसर निकल कर आएगा ना, 0.94। G, G minus one upon one plus E formula होता है। ठीक है, चलिए सो नेक्स्ट पे चलते हैं भाई, let's move to the next to the question. Next question आपके पास में जो आ रहा है भाई, next will be what, yes, इसका आंसर बताइए। डीडीए दिल्ली डेवलपमेंट अथॉरिटी में पूछा गया क्वेश्चन है भाई, आंसर दिस, इसका आंसर कर दीजिए एक बार ना। डी सिक्सटी दिया है, डी थर्टी दिया है, डी टेन दिया है, then what will be the coefficient of the uniformity for this soil? Coefficient of uniformity आपसे पूछा जा रहा है, what will be value of the coefficient of uniformity? Yes, D बता रहे हैं करण रावत आंसर, ठीक है, चलो आगे बताओ। ठीक है, बहुत बढ़िया, answer will be what, D सबको पता है, coefficient of uniformity C U D sixty by D ten कितना हो जाएगा भाई आपके पास में, that will be equal to what, D sixty by D ten ना, that will be equal to D sixty by D ten. चलिए that will be equal to D sixty by D ten. Okay, so as per this option value put करोगे अगर आप यहाँ पे कितना आएगा आपके पास में निकल के four, four value will be what, four निकल कर आएगी। So option number D will be the correct answer. Now next पे चलते हैं भाई, नेक्स्ट टू द क्वेश्चन आपके पास में है, यस, इसके बारे में बताइए, SSC JE का क्वेश्चन है, टोपाज के लिए पूछ रहा है कितना नंबर होता है, टोपाज के लिए पूछ रहे हैं भाई कितना होगा बताइए एक बार इसका, टोपाज के लिए क्या रहती है वैल्यू, 8। चलो ठीक है, बहुत बढ़िया, तो सबको पता है, ठीक है, चलिए यस 8 सबको पता है, वैल्यू विल बी व्हाट, 8 होगी फॉर द टोपाज, टोपाज के लिए। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास में जो आ रहा है mainly next to the question will be, yes next है भाई, नेक्स्ट विल बी व्हाट, इसका बताइए एक बार, डीएमआरसी जेई का पूछा गया क्वेश्चन है 2018 में, बता दीजिए which one of the following is not a defect in the bricks, which one of the following is not a defect in the bricks, bricks में कौन सा डिफेक्ट नहीं होता है, बताइए इसके बारे में एक बार ना, which one of the following is not a defect in the bricks, A, ठीक है, वेरी गुड, चलिए भाई बहुत बढ़िया आंसर बता रहे हैं सब, वेज कट। यस, ये सब डिफेक्ट होते हैं, under burning, over burning, black core, सभी ब्रिक्स में डिफेक्ट, डिफेक्ट होते हैं, सब डिफेक्ट ब्रिक में पाए जाते हैं। Answer will be what? Wedge cut. So next पे चलते हैं भाई, let's move to the next of the question. Next question जो आपके पास में है, yes, next will be what? Next है आपके पास में भाई, चलिए इसके बारे में बता दीजिए अगेन, यूपीआरवीयूएनएल जेई 2019 का क्वेश्चन है। Just answer this please, answer this fast. The type of the stone used, generally used for the masonry work in the industrial areas, ये पॉइंट पता होना चाहिए, इंडस्ट्रियल एरियाज, यस, इसके बारे में पूछ रहे हैं। ठीक है, आंसर बता रहे हैं सी। ठीक है, चलो भाई बहुत बढ़िया। सबको पता है कि भाई अगर आपके पास में इंडस्ट्रियल एरिया है जहां पे क्या है आपके पास smoke and the chemical fumes, यानी कि केमिकल अटैक काफी ज्यादा होगा। So in that case granite will be best, granite will be best. Granite क्या रहेगा आपके पास में? बेस्ट रहेगा एक तरह से ना, granite will be best. Okay, so next पे चलते हैं, let's move to the next of the question भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आप लोगों के पास में आ रहा है, next will be what? Next question है भाई आपके पास में, यस, इसके बारे में बताइए एक बार। SSCJE में पूछा गया है, यूपीपीसीएल में पूछा गया है, ESE में भी 1995 में पूछा गया क्वेश्चन है। Try to answer this please. If the void ratio and the discharge velocity for a soil is 0.5 and 6 into 10 to the power minus 7 meter per second respectively, what is the value of the seepage velocity? D. Try to answer this. देखिए क्या होगा आंसर। वॉइड रेशियो दिया है आपको 0.5 दिया है, 6 into 10 to the power minus 7 दे रखा है। क्या आंसर होगा भाई? केयरफुली सॉल्व करिए यार, जस्ट प्रॉपरली सॉल्व करो question. Yes, D, D will be the correct answer. अगर आप जाएंगे तो यार सिंपल सी चीज है, आपको वॉइड रेशियो दे रखा है भाई, आपको क्या पूछा है इसने, सीपेज वेलोसिटी बताना है ना। आपको पता है सीपेज वेलोसिटी कितना होगा, जो गिवन वेलोसिटी है discharge velocity upon, upon porosity होता है। आपको यहाँ से पोरोसिटी निकालना पड़ेगा ना। पोरोसिटी कैसे निकालोगे, ई अपॉन 1 प्लस ई से ई कितना दिया है आपको, zero point five upon, zero point five upon one plus zero point five कितना बन जाएगा, वन बाई थ्री ना, वन बाई थ्री। तो यहां पर इसको पुट कर दीजिए, six into ten to the power minus seven upon में कितना हो जाएगा, वन बाय थ्री। अगर आप इसको सॉल्व करेंगे तो कितना बन रहा है आपके पास में, eighteen into ten to the power minus seven बन रहा है ना भाई। कितना आ रहा है, eighteen into ten to the power minus seven आ रहा है। So I think this is clear to everyone ना, सभी को ये चीज क्लियर है। आंसर आना चाहिए आपके पास में डी। आप जस्ट यहां से इस लॉजिक के साथ जाएंगे, सभी को आपको फॉर्मूले सिखाए गए हैं क्लासेस में, ठीक है, इस तरह से।
ऐसे क्लियर है, ये जस्ट आपको पता होना चाहिए था। ओके, सो नेक्स्ट पे बढ़ते हैं भाई, let's move to the next of the question. Next question जो आप लोगों के पास में है, yes next will be what, चलो इसका बता दो अगेन फिर से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डीएमआरसी में पूछा गया, एचपी ट्रिपल एससी में पूछा गया, एसएससी में भी पूछा गया क्वेश्चन है। देखिए क्या आंसर आएगा इसका, बता दीजिए। The water content of a soil, देखिए क्या आंसर होगा, यस डी बता रहे हैं, चलिए बहुत बढ़िया। So the correct answer will be what, D सबको पता है, वाटर कंटेंट रेंज कितना रहेगा, जीरो भी हो सकता है, जीरो से बड़ी कुछ भी वैल्यू हो सकती है, कोई लिमिट नहीं है किसी तरह की भी ना, देयर इज नो लिमिट। चलिए ठीक है, now let's move to the next of the question भाई, नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं। Next will be what, yes next आप लोगों के पास में है नेक्स्ट क्वेश्चन, इसके बारे में बताइए भाई। अगेन उत्तराखंड जेई टू थाउजेंड, ये थोड़ा सा यार प्रिंट आई थिंक कि शायद इसका मेरे ख्याल से थोड़ा सा ब्लर हो रखा है, बट समझ में आ जाएगा। जेई एयरपोर्ट अथॉरिटी जेई सब में पूछा गया है, ये coefficient of the consolidation is measured in, coefficient of the consolidation किसमें मेजर करते हैं आप लोग? ठीक है, बहुत बढ़िया आंसर बता रहे हैं सभी लोग, बी बता रहे हैं, चलिए भाई बहुत बढ़िया, yes very good. तो answer will be what, B will be the correct answer, centimetre square per second, B will be the correct answer for this, centimetre square per second is the answer. ठीक है, so let's move, let's move to the next of the question भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के जो पास में आ रहा है, next will be what, yes answer this please. Again Uttarakhand JE paper 2015 का क्वेश्चन है, answer this, try to answer this. देखिए क्या होगा, the relationship between air content of the soil and degree of the saturation is expressed as, क्या आंसर आएगा? चलिए ठीक है, बहुत बढ़िया, yes answer will be what, P सबको पता है, एस प्लस एसी कितना होता है, 1 होता है, तो यहां से AC will be what, 1 minus S हो जाएगा ना, 1 माइनस एस हो जाएगा। So as per this option number C, option number C is the correct answer, option number C is the correct answer. Okay so भाई नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। आपके पास नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, next to the question will be, चलिए इसका बताइए, SSCJE 2019 का क्वेश्चन है, what is the percentage of the sulphur trioxide in the ordinary Portland cement, percentage of the sulphur trioxide in the ordinary Portland cement ये पूछ रहे हैं, बता दीजिए इसके बारे में एक बार।
चलो ठीक है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। सबको पता है कितना होगा, 1 से 2% तक होगा। दैट विल बी व्हाट, 1 से 2% तक होगा, सभी को ये चीज याद है। ओके, सो नेक्स्ट पे बढ़ते हैं भाई। नेक्स्ट द क्वेश्चन जो आप लोगों के पास में आ रहा है, next question will be what, next आपके पास में जो है नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई, यस। अच्छा इसका बताइए, देखो अगेन उत्तराखंड कंबाइंड एई का पेपर है, एई, यस, यूके एई में पूछा गया है 2012 में। The total number of the possible GVF profiles in open channel, बता दीजिए। ओपन चैनल फ्लो, देखो हमने बोला था आपके पास सभी, सभी सब्जेक्ट्स के मेनली क्वेश्चन लेके आएँगे। सो क्वेश्चन आ चुका किससे, जीवीएफ, ओपन चैनल फ्लो का क्वेश्चन है। Answer this please, answer this please. चलिए बहुत बढ़िया भाई, सबको पता है कितना होता है profile possible, 12। Yes, total number of the GVF profiles possible will be what, 12, 12 निकल के आता है ना, सबको ये चीज पता है। ओके सो भाई नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं, let's move to the next to the question. Next आपके पास में जो आ रहा है, यस सबको याद रखना, इंपॉर्टेंट डाटा है, उत्तराखंड एई में पूछा गया है 2012 में। सो नेक्स्ट आपके पास में है भाई, नेक्स्ट विल बी व्हाट, चलो इसका बताइए, the instrument use for the measurement of the wind speed, instrument use for the measurement of the wind speed, instrument use for the measurement of the wind speed, answer this please. Yes चलिए एनीमोमीटर सबको याद है, the value is clear to everyone, सबको याद है कि भाई क्या होता है, एनीमोमीटर होगा आपके पास में। यस ठीक है, ग्रेट। सो नेक्स्ट, नेक्स्ट पे चलते हैं भाई, नेक्स्ट टू द क्वेश्चन आप लोगों के जो पास में आ रहा है, next will be what, next question होगा आपके पास में, नेक्स्ट, यस चलिए भाई इसका बताइए, L M R C JE and D M R C JE दोनों में पूछा गया क्वेश्चन है, बता दीजिए एक बारी। 2017 में पूछा गया, 2016 में पूछा गया। Answer this please, answer this. चलो ठीक है, वेरी गुड, सबको ये चीज पता है भाई, that property will be called as what, cohesion, cohesion कहलाती है property, that property is called as the cohesion. Okay so next question आप लोगों के जो पास में आ रहा है भाई, next the question will be what, next question है आपके पास में, यस चलिए इसका बताइए, when the Froude number, when the Froude number is equals to 1 then, then the flow, then the channel flow is called as what, क्या बोलते हैं इसको? एचपी ट्रिपल एस सी जेई का क्वेश्चन है, बता दीजिए एक बार। ओके, क्या आंसर कर रहे हैं भाई सब लोग? सी आंसर कर रहे हैं, चलो बहुत बढ़िया। Answer will be what, C आपके पास, that type of the flow is called as what, critical flow इसको कहा जाता है, such kind of flow is called as the critical flow, इसको क्रिटिकल फ्लो कहते हैं। ओके बहुत बढ़िया, वेरी गुड। सो नेक्स्ट आपके पास में आ रहा है, next to the question will be, yes next question है भाई, नेक्स्ट विल बी, इसका बताइए, एनपीसीसी जेई, एनपीसीसी जेई 2017 का क्वेश्चन है। Atmospheric pressure is measured using, किसको मेजर कर, किसको यूज करके मेजर करते हो? चलो ठीक है, सभी आंसर कर रहे हैं सी, यस करेक्ट है। Option number C will be the correct answer. Barometer use करते हो आप लोग, क्या यूज करते हैं इसके लिए? Barometer is used, actually barometer use किया जाता है। ओके, सो नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई आपके पास में, next the question will be what? Next question आ रहा है भाई आपके पास, yes this is the next question, answer this again. Uttarakhand AE का क्वेश्चन है फिर से आपके पास 2012 में पूछा गया। बताइए भाई what is the correct answer for this? The relationship between the Manning's coefficient N and the Chezy's coefficient C is given by where R is the hydraulic mean depth. क्या आंसर आएगा इसका answer? Just answer this, answer this please. चलो ठीक है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, सभी को पता है भाई कितना होगा? B. C is equal to what? 1 upon n into r to the power 1 by 6 होता है। You just need to remember this relationship, important point है, बहुत बार पूछा जा चुका है आपसे। क्या आएगा आपके पास में? B. B will be the correct answer ना, B will be the correct answer. So next पे चलते हैं भाई, let's move to the next to the question. Next question आपके पास में जो आ रहा है, next will be what? Yes, answer this please. The manometer, manometer is used to measure. Bihar SSC JE and SSC JE 2014 का क्वेश्चन है, किसके लिए यूज करते हैं मैनोमीटर? चलिए सभी लोग आंसर डी कर रहे हैं, यस ठीक है, obviously D is the correct answer for this. Manometer is used for the measurement of the हाँ डिस्चार्ज प्रेशर एक्चुअली, यस किसके लिए? प्रेशर के लिए मेजर करने के लिए यूज करते हो आप, for the measurement of the pressure, ठीक है। सो नेक्स्ट पे बढ़ते हैं भाई, ने-, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास में जो आ रहा है, next will be what? Next है भाई आपके पास में नेक्स्ट, चलिए इसका बताइए, a good brick earth contains alumina, SSC JE का क्वेश्चन है 2019 का, आंसर दिस प्लीज। डी, चलिए बहुत बढ़िया, सभी लोग आंसर कर रहे हैं डी, ठीक है, चलो करेक्ट है, answer will be what? D. 20 से 30% होगा ना। एलुमिना का प्रपोर्शन कितना बताया गया है भाई आप लोगों को? एलुमिना बताया है आपको 20 से 30% बता रखा है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास में आ रहा है भाई, next the question will be what? Next question है, yes answer this, UPRVUNL JE 2016 में पूछा गया एंड ESE 2000 में पूछा गया क्वेश्चन है। Just answer this, which of the following statement is correct? Which of the following statement is correct regarding the CV?
Which of the following statement is correct regarding the value of the CV? चलिए सभी लोगों का आंसर मोस्टली डी आ रहा है। Yes obviously D is the correct answer for this. सबको पता है यार सीवी क्या होता है, CV is equal to K upon MV into gamma W होता है। सो यहां से आप मैच करके देख सकते हैं CV directly proportional to K, CV directly proportional to K। बाकी कोई भी ऑप्शन इसमें मैच आपके पास नहीं कर रहा। You just need to follow this particular relationship. आपको सिर्फ क्या करना है, ये रिलेशनशिप याद रखना है, आराम से क्लियर आपके पास क्वेश्चन हो जाएगा सॉल्व। चलो भाई नेक्स्ट पे चलते हैं। Let's move to the next to the question. Next question भाई आप लोगों के पास में है। यस यार ये फिर से रिपीट हो गया, अगेन इसको हम डिस्कस नहीं कर रहे, इस पे चलिए आप नेक्स्ट पे ना, इसके बारे में बताइए। यूपी जल निगम एंड SSCJE 2010 का क्वेश्चन है। Answer this please, answer this. If the diameter of a capillary tube is doubled, then the capillary rise will be what? Half, half. चलिए ठीक है, वेरी गुड। सभी लोग आंसर सी कर रहे हैं, ठीक है, बहुत बढ़िया। Yes obviously answer number, option number C is the correct answer for this. आपको सबको पता है भाई height of capillary rise C is equal to what, four into sigma upon rho into G into D होता है। डी इज द डायमीटर। अगर आप डायमीटर को क्या करोगे, डबल करोगे तो कैपिलरी राइज कितना हो जाएगा आपके पास में, yes that will be what, half हो जाएगा ना, that will be equal to what, half आ जाएगा आपके पास निकल के। ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया। चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास में है। I think this is clear to everyone. सबको जस्ट ये रिलेशनशिप पता होना चाहिए। एचसी कितना होता है, 4 sigma upon rho into G into D होता है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई आपके पास में, नेक्स्ट विल बी व्हाट, इसका बताइए। HP triple HP S S JE and SSCJE 2010 का क्वेश्चन है, बता दीजिए एक बार answer this please. If the flow in a open channel is turbulent then the Reynolds number will be what? Answer this please. A. चलिए सभी लोग आंसर ए कर रहे हैं। यार सिंपल सी बात है भाई, open channel flow, turbulent flow कब होता है ओपन चैनल के केस में? ओपन चैनल के केस में मोर देन 2000, 2000 होता है। Yes A will be the correct answer ना, 2000 से ज्यादा पे होता है। चलिए ठीक है, very good. Just remember the point, open channel flow की बात चल रही है यहाँ पे, यहाँ पे पाइप फ्लो नहीं डिस्कस हो रहा है आपका, ओपन चैनल फ्लो की बात बताई गई है। कब होता है उसके केस में turbulent? When that will be equal to what? हाँ, that will be more than the, uh, 2000। Yes, so finally 50 तो रीच हुआ यार। देखो सबके पास में, अगर यार देखो सेशन अच्छा लग रहा है सो भाई जल्दी से जल्दी देखो एक बारी और शेयर करो। हमारा टारगेट अभी 50 अचीव करना नहीं था, क्राउड आपके पास में बढ़ते रहना चाहिए लगातार। फाइनली 50 सबने अचीव, अब बेसिकली अचीव हुआ है जस्ट।
ठीक है, सो सब लोग इसी बात पर एक बार जरा थम्स अप कर दीजिए। ठीक है, सब लोग इसी बात पे थम्स अप करिए और जाइएगा मत, अभी क्वेश्चन 50% भी नहीं हुए हैं। मैंने आपको बताया अभी 50% भी क्वेश्चन नहीं हुए, डिस्कस क्वेश्चन अभी बहुत सारे हैं। आप जस्ट बने रहे मेरे साथ एंड तक सेशन में, बहुत सारे क्वेश्चन आप लोगों के लिए लेके आ रखा हूं। अभी 50% भी क्वेश्चन डिस्कस नहीं करे मैंने, बहुत सारे क्वेश्चन और भी हैं। सो जस्ट इसी बात पे एक बारी 50 जैसे क्रॉस हुआ है, सो सब लोग एक बारी थम्स अप कर दीजिए, हार्ट शेयर कर दीजिए भाई। अभी बहुत सारे क्वेश्चन है, कहीं मत जाइएगा बिल्कुल भी, जस्ट प्रैक्टिस करते रहो यार आज तो। ठीक है, प्रैक्टिस करते रहे जस्ट आराम से। ठीक है, कहीं नहीं जाना है बिल्कुल भी, एंड तक बने रहना है। एक घंटे में, डेढ़ दो घंटे में बहुत सारे क्वेश्चन आप लोगों के हो जाएंगे भाई आज। चलिए, सो वेरी गुड। और जैसा भी बेसिकली अच्छा लग रहा है सेशन तो यार बताते रहो बीच बीच में थोड़ा सा, जिससे कि एनर्जी आए भाई, मोटिवेशन आए आप लोगों के। आप लोगों के बेसिकली कमेंट्स पढ़ गए तो मोटिवेशन आएगा, हिम्मत आएगी, और भी सेशन आप लोगों के लिए लेके आते रहेंगे, ऐसे हम ना कंटिन्यूअसली लेके आते रहेंगे। सो नेक्स्ट पे चलते हैं भाई। चलिए ठीक है, बहुत बढ़िया, जाना मत कहीं भी, करते रहना, लाइक जरूर करते रहना और कमेंट्स में बताते रहिएगा बीच बीच में, जिससे कि एनर्जी मिलती रहे। भाई एनर्जी कैसे ट्रांसफर होगी, आपके इन कमेंट्स को पढ़कर ही एनर्जी ट्रांसफर होगी। चलो भाई नेक्स्ट पे चलते हैं। सो नेक्स्ट पे चलिए ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। बहुत बढ़िया। सो जस्ट चलिए, अभी आई थिंक क्लियर है सभी को। ओके, अभी क्लियर हो गया यार, वो थोड़ा सा नेट का हो रहा है कुछ ना। चलिए अभी तो क्लियर है, दिस इज क्लियर नाउ ना, अभी क्लियर है। चलिए सो भाई कहीं मत जाइएगा, जस्ट क्वेश्चन प्रैक्टिस करते रहिए यार ना। सो देखो मैं जस्ट आपको बता रहा था सिंपल से मैं दो लाइनें आप लोगों के लिए बोलूंगा, जस्ट अगर अच्छी लगेंगी तो जस्ट लाइक करना, थम्स अप करिएगा। So the point is that कि जस्ट सुनना ध्यान से कि ना थके हैं कभी पैर। So the point is that कि ना थके हैं कभी पैर, ना कभी हिम्मत हारी है, ना कभी हिम्मत हारी है, जज्बा है कुछ बनने का जिंदगी में, इसीलिए अभी भी सफर जारी है, इसीलिए अभी भी सफर जारी है। और ये सफर ऐसे ही चलता रहना चाहिए अगले एक डेढ़ घंटे तक आपके पास में। क्वेश्चंस हमने बोला था आज लगभग दो घंटे का सेशन आपके पास में लेके जाएंगे, सो दो घंटे तक आप लोगों को हमारे साथ में ऐसे ही बने रहना है। आज जस्ट ये कंटिन्यूअसली सपोर्ट करते रहिएगा भाई, कंटिन्यूअसली सपोर्ट बना के रखिएगा एंड तक बिल्कुल। ठीक है, बहुत सारे क्वेश्चन है आज आप लोगों के पास में, फिफ्टी परसेंट भी अभी डिस्कशन नहीं हुआ है, सो ऐसे ही बने रहिएगा सब लोग एंड तक। देखो चलिए फिर भाई, तो सफर ऐसे ही चलता रहेगा आज आपके पास में, अभी 50% भी नहीं हुआ है, कंटिन्यूअसली बने रहिए। चलिए सो आगे चलते हैं। देखो फिर से अपने क्वेश्चन की तरफ आते हैं। बेसिकली अभी लगभग जस्ट हमने 50 क्राउड भी अभी क्रॉस हुआ आप लोगों का, एंड साथ साथ 50 क्वेश्चंस भी लगभग आपके पास में यहाँ पे डिस्कस हो चुके around. So the next of the question आप लोगों के पास में लेके चलते हैं भाई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अब दोबारा से आते हैं अपना, फिर से, फिर से कुछ देर प्रैक्टिस करते हैं, ठीक है। चलिए चलो कोई बात नहीं, आप लोगों ने फीलिंग समझी ना, शायरी से शब्दों से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, बस आप लोग फीलिंग समझे मैं बोलना क्या चाह रहा हूँ। मैं जस्ट ये बोल रहा हूँ, जस्ट बने रहिएगा मेरे साथ एंड तक। अभी बहुत सारे क्वेश्चन है, कहीं मत जाइएगा। एंड सेशन को लाइक करते रहें, शेयर करते रहें अगर अच्छा लग रहा है तो, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं, सो नेक्स्ट पे चलते हैं भाई। Let's move to the next of the question. Next question की तरफ बढ़ते हैं आपके पास। चलिए इसका बताइए भाई, SSC JE 2019 का क्वेश्चन है फिर से आपके पास में। शब्द खराब हुए हैं, नेट की वजह से शायरी खराब हुई है, कोई दिक्कत नहीं, बस आप लोगों तक फीलिंग पहुँची ना मेरी, वो ज्यादा इंपॉर्टेंट मैटर करता है। यस, कनेक्शन स्ट्रॉन्ग हो गए, बिल्कुल सही बात है। तो बिना बोले बात समझ पा रहे हो आप लोग, इसका मतलब कनेक्शन क्या हो चुके हैं, स्ट्रॉन्ग हो चुके हैं। चलिए आंसर दिस प्लीज। चलिए सिंपल सी बात है, किसके बारे में पूछ रहे हैं भाई आपसे ये, द रेशियो ऑफ द व्हाट, किसका रेशियो पूछ रहे हैं भाई आपसे, depth, depth to the width का रेशियो पूछा जा रहा है। ये सिंपल सी बात है, आप सब लोगों को पता है कि भाई एफिशिएंट के लिए क्या होना चाहिए, B should be equal to what, two Y. तो यहाँ से, uh, Y by B will be equal to what, one upon two, कितना आ जाएगा आपके पास में, यस। सो चलो नेक्स्ट पे चलते हैं भाई। सो नेक्स्ट द क्वेश्चन आप लोगों के जो पास में आ रहा है, next question will be what, next question है भाई आपके पास में, yes answer this please, answer this, try to answer this. चलिए ठीक है, वेरी गुड। तो आंसर सारे मोस्टली सभी लोगों का भाई secondary consolidation is caused due to, secondary consolidation is caused due to, yes that will be what, creep. चलिए सो नेक्स्ट पे चलते हैं। सभी लोगों को पता है कि विद टाइम होता रहता है consolidation, that will be what, similar to the creep, that will be similar to the creep. So the next of the question will be, आपके पास में जो नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है भाई, नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं। चलिए ठीक है, सो नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई, next question will be what, yes answer this please. Which of the, again देखो आपके पास SSC JE 2018 का क्वेश्चन है, which of the following represent the speed of the element, element wave in a still water at a depth of the y।
At a depth of the y. Answer this please. Karan Rawat का आंसर सी है, चलो बहुत बढ़िया, वेरी गुड। आकाश भी आंसर सी बता रहे हैं, ठीक है, वेरी गुड, करेक्ट है। चलिए सबको पता है यार, the answer should be what? Under root G Y. Celerity actually ना, क्या बोलते हैं इसको? इसको कहते हैं सेलेरिटी। सो सेलेरिटी के बारे में आपको पता है क्या होगा आंसर आपके पास में, under root G Y. Under root G Y will be the correct answer for this. So next की तरफ बढ़ते हैं भाई, नेक्स्ट टू द क्वेश्चन जो आप लोगों के पास में आ रहा है। चलिए सो नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं भाई, नेक्स्ट टू द क्वेश्चन आप लोगों के पास में है, यस, इसका आंसर बताइए एक बारी। In a fluid the shear stress is directly proportional to the rate of the shear strain, it is called as what? क्या बोलते हैं इसको? Answer this please. D, in a fluid the shear stress is directly proportional to the rate of the shear strain is called as a Newtonian fluid, is called as a Newtonian fluid. चलिए करेक्ट है, that is actually called as a Newtonian fluid, इसको न्यूटोनियन फ्लूइड कहते हैं, that is called as a Newtonian fluid. Very good, Newtonian fluid सबको ये चीज पता है। सो नेक्स्ट पे बढ़ते हैं भाई, let's move to the next to the question. Next question आप लोगों के जो पास में आ रहा है भाई, next question will be what? NBCC JE 2017, check करो, चेक करिए the formula use for the determination of the flow velocities in sewer is known as, क्या बोलते हैं इस फॉर्मूले को? चलिए सबको पता है that formula is called as a Manning's formula. इसको क्या कहा जाता है? That is called as a Manning's formula, Manning's formula कहते हैं इसको। चलिए भाई ठीक है, वेरी गुड। नाउ नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं, let's move to the next to the question. Next question जो आप लोगों के पास में आ रहा है भाई, नेक्स्ट विल बी व्हाट? चलिए इसका बता दीजिए एक बार, H P triple S C JE 2016। The angle of the contact between the mercury and the glass tube in the case of the capillary depression will be what? हम्म, चलिए सी बता रहे हैं आंसर सब लोग, 128 डिग्री, 128 डिग्री। सो नेक्स्ट पे बढ़ते हैं भाई, let's move to the next to the question. Next question आप लोगों के जो पास में आ रहा है, yes, answer this. Compressibility is reciprocal of the, again Haryana SSC afternoon 2018 का क्वेश्चन है, try to answer this please.
सी। चलो ठीक है, सभी लोग बता रहे हैं bulk modulus of elasticity. Yes, answer will be what? Bulk modulus of the elasticity. Bulk modulus of the elasticity will be the correct answer for this. Okay, so next पे बढ़ते हैं भाई, let's move to the next to the question. Next will be what? चलो इसका बताओ एक बार, SSC JE, CRPF SI, overseas civil, क्या आंसर होगा? आंसर दिस प्लीज। देखिए इसके बारे में, while hand mixing is adopted, excess cement is to be added, कितना होगा आपके पास आंसर? चलिए ठीक है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, सब लोग आंसर कर रहे हैं 10%। Yes, 10% is the correct answer for this. 10% is the correct answer for this. So भाई नेक्स्ट आपके पास में आ रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन जो आप लोगों के पास में है, नेक्स्ट विल बी व्हाट? चलो, सो ये क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई, अच्छा इसका आंसर बता दो, आरआरबी जेई का क्वेश्चन है, question is from RRB JE, RRB JE का क्वेश्चन है भाई, answer this please. Minimum voids in aggregate can be obtained by using manufactured aggregate, aggregate of varying size, aggregate of aggregate all of the same size, aggregates of the same shape. Answer this please. चलिए ठीक है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, बी आंसर कर रहे हैं मोस्टली सभी लोग ना, ध्यान से पढ़िए ऑप्शंस। चलो ठीक है, वेल ग्रेडेड, वेल ग्रेडेड ना, वेरी गुड। सो भाई नेक्स्ट पे बढ़ते हैं, let's move to the next to the question. Next question आप लोगों के जो पास में आ रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई आपके पास में, नेक्स्ट विल बी व्हाट? चलो इसका बता दो, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, आपको बहुत आसान लगेगा क्वेश्चन ये, बट आते हैं स्टेट में, देखो कितनी बार आ चुका है, 7 8 2010। आंसर दिस प्लीज। चलिए ठीक है, very good. So answer will be what? 28 days. 28 days will be the correct answer for this. Answer will be what? 28 days. 28 days will be the correct answer for this ना। चलिए भाई नेक्स्ट पे बढ़ते हैं, let's move to the next to the question. Next question आप लोगों के पास में आ रहा है, यस, इसको बताइए जरा एक बारी, SSC JE 2019 का क्वेश्चन है फिर से आपके पास में। The binding material in the mortar is also called as, the binding material in the mortar is also called as, क्या बोलते हैं इसको?
करण रावत आंसर डी बता रहे हैं, चलो बहुत बढ़िया, वेरी गुड। डी, वो भी रावत बढ़िया बता रहे हैं, मैट्रिक्स डी। सभी लोग आंसर करें प्लीज। ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया, very good. Matrix, yes, matrix, binding material is also called as the matrix, इसको मैट्रिक्स भी कहते हैं। It is also called as the matrix, it is also called as a matrix. So next पे बढ़ते हैं भाई, let's move to the next of the question, let's move to the next of the question. जो नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के पास में आ रहा है, यस, सो नेक्स्ट है भाई आपके पास में, आंसर दिस प्लीज। SSCJE 2017 का क्वेश्चन है। टू वेट कंक्रीट में segregate, lower density, weakening of the concrete, या फिर all of the options are correct. बताइए क्या आंसर होगा। चलो बहुत बढ़िया, यस, सभी प्रॉब्लम्स आपको देखने को मिलेंगे अगर कंक्रीट कैसा होगा, बहुत ज्यादा वेट होगा तो, अगर कंक्रीट बहुत ज्यादा वेट होगा तो आपको सारे के सारे प्रॉब्लम उसमें देखने को मिल जाएँगे। चलिए नेक्स्ट पे बढ़ते हैं भाई, let's move to the next to the question. Next question आप लोगों के जो पास में आ रहा है, next will be what, yes answer this please. DDA JE का क्वेश्चन है फिर से आपके पास में, try to answer this. Which of the following test is not used for the measurement of the workability of the concrete? B answer बता रहे हैं सब लोग, चलो बहुत बढ़िया, very good. Yes, Marsh cone flow time, ठीक है, ओके। सो नेक्स्ट पे बढ़ते हैं, let's move to the next to the question. Next question आपके पास में जो आ रहा है, yes, next will be what, next question है भाई आपके पास में, चलिए इसका बताइए एक बार आंसर ना, answer this please. In the design mix, in the mix design the proportion 1 2 4 means. ध्यान से पढ़ना क्वेश्चन ना, प्रॉपरली रीड करिएगा क्वेश्चन को, उसके बाद आंसर करिएगा। Two part of the cement is mixed with one part of the cement is mixed four part of the sand. No, one part of the cement is mixed two part of the sand and the four part of the four gravels. Yes, what should be the correct answer for this? ध्यान से पढ़िए क्वेश्चन ना, बहुत ध्यान से पढ़िएगा क्वेश्चन। चलो ठीक है, C will be the correct answer, C will be the correct answer for this.
सो, चलो भाई नेक्स्ट पे बढ़ते हैं। Let's move to the next of the question. Next question आप लोगों के जो पास में आ रहा है, next will be what? So ये सभी को क्लियर है। नेक्स्ट है आपके पास में, चलिए भाई इसका आंसर बताइए एक बार जरा ना। Energy loss in a hydraulic jump in a rectangular channel is given by what? Delta is equal to what? Y2 minus y1 upon 4 y1 y2. Karan Rawat answer A बता रहे हैं, चलो वेरी गुड, बहुत बढ़िया। बाकी लोग क्या कहते हैं? चलो सबको याद है, इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, याद रखिएगा, formula is very very important, ये फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सो नेक्स्ट पे बढ़ते हैं भाई, let's move to the next to the question. Next question आपके पास में जो है भाई, next question will be what? चलो सो नेक्स्ट आ रहा है आपके पास में, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, याद रखिएगा, फॉर्मूला है जो है। सो नेक्स्ट है आपके पास में, नेक्स्ट विल बी व्हाट? अच्छा इसका बताइए एक बार, SSC JE 2019 का क्वेश्चन है फिर से आपके पास में। Aerated concrete is, aerated concrete के बारे में पूछ रहे हैं आपसे ना, एरिएटेड कंक्रीट कैसा रहेगा? सी, चलो ठीक है, वेरी गुड। लाइट वेट होगा, कैसा होगा आपके पास में? That will be what? Light weight actually ना। चलिए सो नेक्स्ट पे बढ़ते हैं भाई, let's move to the next to the question. Next question आप लोगों के जो पास में आ रहा है, ओके, इसका आंसर कर दीजिए please. Which among the following indicates shape test for the aggregate? CBR test, Dewald test, Los Angeles test या फिर elongation test? Answer this please. देखिएगा क्या आंसर होगा। यस, चलो सी आंसर बता रहे हैं सब लोग। सबको पता है कि elongation index test is a kind of the shape test, is a kind of the shape test. चलो ठीक है, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। सो नेक्स्ट पे बढ़ते हैं भाई, let's move to the next to the question. Let's move to the next to the question. Next to the question जो आप लोगों के पास में है भाई, next question will be what? चलिए नेक्स्ट है भाई, नेक्स्ट, यस। अच्छा इसका बता दीजिए अगेन, फिर से जेई में पूछा गया क्वेश्चन है 2019 में, जेई 2019, फिर से बताइए आंसर इसका एक बारी। चलो ठीक है, बहुत बढ़िया, वेरी गुड।
चलो भाई नेक्स्ट पे बढ़ते हैं। So let's move to the next to the question, let's move to the next to the question. Next question आपके पास में जो आ रहा है भाई, next will be what? So next question है भाई आपके पास में, यस करेक्ट है। सो नेक्स्ट विल बी, बताइए इसका एक बारी फिर से, आरआरबी जेई का क्वेश्चन है 2014 का। Answer this please, which strength of the concrete is maximum? चलो ए आंसर बता रहे हैं, यस डेफिनेटली कंप्रेशन, ठीक है, कंप्रेशन ठीक है, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। सो नेक्स्ट पे बढ़ते हैं भाई, let's move to the next to the question. Next question आप लोगों के जो पास में आ रहा है, next will be what? Yes next question है भाई आपके पास में, नेक्स्ट क्वेश्चन है, चलिए इसका बता दीजिए आंसर एक बारी। SSC JE 2018 का क्वेश्चन है, if the least lateral dimension of an aggregate is less than 0.6 times the mean dimension, the aggregate is classified as what? क्या बोलते हैं इसको? Yes answer this please. So B बता रहे हैं सभी लोग ना, चलो बहुत बढ़िया, सबको पता होना चाहिए भाई फ्लेकी एग्रीगेट क्या होते हैं, आपको सबको पता होना चाहिए the meaning of the flaky aggregate. चलो ठीक है, वेरी गुड। सो नेक्स्ट पे बढ़ते हैं, let's move to the next of the question. So सभी को क्लियर है। सो द नेक्स्ट ऑफ द क्वेश्चन जो आपके पास में आ रहा है, next will be what? Yes SSC JE 2018, answer this please. चलिए बताइए इसके बारे में। चलिए क्या आंसर बता रहे हैं सभी लोग? यार सबको पता है बॉटम कितना होगा आपके पास में, 20 सेंटीमीटर ना, टॉप 10 बॉटम 20 हाइट 30। चलिए सभी लोग आंसर डी कर रहे हैं, बहुत बढ़िया, यस करेक्ट है। सो नेक्स्ट पे बढ़ते हैं भाई, let's move to the next question. Next question जो आप लोगों के पास में है, नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई, next will be what? Again SSC JE 2018, yes just answer this, concrete is, just answer this.
चलो good in compression weak in tension, सभी लोग आंसर बता रहे हैं बी, ठीक है, yes definitely the answer will be B, good in compression but weak in tension, weak in tension, weak in tension. चलिए ठीक है, वेरी गुड। सो नेक्स्ट पे बढ़ते हैं भाई, लेट्स मूव नेक्स्ट। आगे पास जो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास में, चलिए नेक्स्ट है एनबीसीसी 2018 जेई, देखिए क्या होगा। चलिए ठीक है, सबको याद है 20 न्यूटन पर एमएम square, yes that will be equal to what, 20 newton पर एमएम square, that will be equal to 20 newton पर एमएम स्क्वायर। सो चलो आगे बढ़ते हैं भाई, नेक्स्ट पे बढ़ते हैं आगे। सो नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के जो पास में आ रहा है यार, याद रखिएगा 20 न्यूटन पर एमएम स्क्वायर होता है ना, ठीक है। चलो सो नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई आपके पास, नेक्स्ट विल बी व्हाट, इसके बारे में बता दीजिए। The coarse sand has a fineness modulus, SSCJE 2014 फिर से किस रेंज में होता है फाइनेस मॉडुलस कोर्स सैंड के लिए, ये पूछ रहे हैं आपसे। Fineness modulus of the coarse sand, D C C C, confusion हो रहा है। चलिए ठीक है, सबको पता है, answer will be what, coarse sand है भाई 2.9 से 3.2 हो जाएगा, 2.9 से 3.2 हो जाएगा। ओके सो नेक्स्ट है आपके पास में भाई, next will be what, yes next है भाई, नेक्स्ट नेक्स्ट, चलो इसका बता दो फिर से। Workability of concrete for a given water content, for a given water content is good if the aggregates are, workability कब होगी अच्छी, अगर आपके पास में कैसी शेप होगी, ए चलो ठीक है, वेरी गुड, सबको पता है चीज। Answer will be what, rounded, rounded होगा तो वर्केबिलिटी क्या मिलेगी आपको, अच्छी मिलेगी। अगर राउंडेड शेप होगी तो workability will be very very good, rounded होगा तो वर्केबिलिटी क्या रहेगी आपके पास में, अच्छी रहेगी। चलिए सो नेक्स्ट पे बढ़ते हैं भाई, let's move to the next question. Next question जो आप लोगों के पास में आ रहा है, नेक्स्ट विल बी व्हाट, हाँ नेक्स्ट है, यस इसका बताइए एक बारी। The combined name of the two test elongation and index and the flakiness index, RRB JE 2019 का है फिर से।
आरआरबी जेई का क्वेश्चन है फिर से आपके पास में 2019। क्या बोलते हैं इनको दोनों को? चलिए बी बता रहे हैं, यस करेक्ट है, शेप टेस्ट, ठीक है, शेप टेस्ट बोला जाता है। अभी बताया भी था आपको दो मिनट पहले भाई क्या बोलते हैं इनको, इनको शेप टेस्ट कहते हैं। These are called as a shape test, these are called as a shape test. Okay, so भाई नेक्स्ट पे बढ़ते हैं, लेट्स मूव, आगे चलते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के पास में जो आ, आ रहा है, सो नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई आपके पास में, next will be what, yes इसका बताइए एक बार, according to the I S 456 2000 SSC 2019, what, what is the modulus of elasticity for the M25 concrete? Try करिए इसका ना, answer this please, answer this please. According to the IS 456 2000, what is the modulus of elasticity of M25 concrete? Yes, चलो ठीक है, 25,000 बता रहे हैं सब लोग ना, आंसर बता रहे हैं 25,000। ये सिंपल सा पता है भाई मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी कितना होता है आपके पास में, 5000 रूट एफ सी के होता है, और यहाँ पे एफ सी के कितना है आपके पास में भाई 25 ना। तो इसको अगर आप सॉल्व करोगे तो कितना आ जाएगा आपके पास में, आपके पास में आएगा मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी निकल के कितना आ रहा है भाई 25, 25,000 ना, 25,000। सो नेक्स्ट पे बढ़ते हैं, लेट्स मूव आगे। जो नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के पास में आ रहा है भाई, next the question will be what, yes इसका बताइए आंसर, SSCJE फिर से answer this please. Run off is a part of, run off is a part of, run off किसका पार्ट होता है, जस्ट आंसर दिस प्लीज। चलिए बी आंसर कर रहे हैं सभी लोग, यस करेक्ट है। ऑब्वियसली सबको पता है कि भाई प्रेसिपिटेशन का पार्ट होता है क्या, run off. Run off is a part of the precipitation, run off is a part of the precipitation. Okay, so next, next question आप लोगों के जो पास में है, next question will be what. So next the question भाई आपके पास में जो आ रहा है, नेक्स्ट है, नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं। यस चलिए बता दीजिए, देखो कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप यहां से आइडिया लगा लीजिए, यहां से आइडिया लगा लीजिए इस क्वेश्चन के बारे में, तो कोई एग्जाम नहीं छोड़ा इसने। बताइए इसके बारे में एक बार। What is the optimum depth of the core watering for a rice crop? What is the optimum depth of the core watering for a rice crop? Rice के लिए कोर वाटरिंग की डेप्थ पूछ रहे हैं आपसे, कितना होगा? ए, चलो ए बता रहे हो सब लोग, यस सबको याद है, 19 सेंटीमीटर होगा, that will be equal to what, 19 centimetre, that will be equal to 19 centimetre. Okay ठीक है। सो भाई नेक्स्ट आपके पास में जो आ रहा है, next will be what, next question है, next to the question is, next question है भाई, चलो इसका बता दीजिए। उत्तराखंड पेपर जेई फिर से 2012-15 में पूछा गया था, yes, hydraulic radius R is defined as a, बताइए इसके बारे में आंसर।
देखिए क्या होगा, चलो ठीक है, ए बाई पी ना, ठीक है, very good, answer will be what, A by P, A by P, ठीक है। सो नेक्स्ट की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास में जो आ रहा है भाई, नेक्स्ट विल बी व्हाट, चलो इसका बताओ, उत्तराखंड एई 2013 का क्वेश्चन है, answer this please. Uttarakhand AE 2013 का क्वेश्चन है आपके पास, which of the following dam of India is an example of the arch dam, is an example of the arch dam, बता दीजिए इसके बारे में एक बारी। देखिए क्या होगा, which of the following dam of India is an example of the arch dam. Arch dam का एग्जांपल पूछा है आपसे, कौन सा एग्जांपल है? बी बता रहे हैं, चलो ठीक है, सभी को याद है यार, this is clear to everyone ना। इदुक्की डैम एक अकेला आर्च डैम है इंडिया के अंदर, इदुक्की डैम, ठीक है, याद रखना, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जीएस के पॉइंट से भी, जीएस के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है आप लोगों के लिए ना। सो चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास में जो है, next the question will be what, next question आ रहा है भाई आपके पास में, नेक्स्ट क्वेश्चन है, yes answer this please again, Uttarakhand AE 2012, the hydrological equation states that, the hydrological equation states that, the hydrological equation states that, बताइए इसके बारे में एक बार please. Inflow outflow, inflow minus outflow is equal to constant, सब, uh, basically inflow minus outflow is equal to change in storage. देखिए आंसर प्लीज दिस। सो चब, चलो सबको पता है कि भाई वाटर बजट इक्वेशन क्या होता है आपके पास, inflow minus outflow is equal to change in storage. चलिए ठीक है, मैं इसका ध्यान रखूंगा, एक जगह पे खड़ा होता हूं। Uh, the hydrological equation states that inflow minus outflow is equal to change in storage, change in storage. So भाई नेक्स्ट आपके पास में ये याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, inflow minus outflow is equal to change in storage के बराबर होता है, ये होती है आपके पास में इक्वेशन। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई, नेक्स्ट विल बी व्हाट, बताइए SSCJE 2018, answer this please, answer this. As we move from the head of the canal to the field, the duty of the water will, देखिए क्या आएगा answer, remains constant, increase, decrease, decrease what. चलो सभी लोग आंसर सी कर रहे हैं, यस सबको पता है कि भाई ड्यूटी क्या करेगी आपके पास में, इंक्रीज करेगी, the duty will increase, yes the duty will increase, clear है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है भाई आपके पास में, next to the question will be, next question है भाई नेक्स्ट, यस इस पे चलिए एक बारी, अगेन हरियाणा SSCJE 2018, give the full form of the NPL, NPL का फुल फॉर्म क्या होता है?
एनपीएल का फुल फॉर्म पूछ रहे हैं आपसे, क्या होगा अभी बता दीजिए इसके बारे में एक बार। एनपीएल का फुल फॉर्म क्या होता है? ये आशीष यूट्यूब पे अवेलेबल रहेगा, ठीक है, यूट्यूब पे ही अवेलेबल रहेगा। चलो सबको पता है नॉर्मल पूल लेवल क्या होता है भाई, नॉर्मल पूल लेवल, ओके सबको पता है the full form will be what, normal pool level, normal pool level रहेगा आपके पास में, ठीक है। चलिए क्लियर है। सो भाई नेक्स्ट पे चलते हैं, लेट्स मूव आगे। जो नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहे हैं आप लोगों के पास में, next the question will be what, next question है भाई, चलिए बताइए इसके बारे में। The diameter of a tube well is R1 and that of an open well is what, R2. So UKPSC AE फिर से 2007 का क्वेश्चन है, बता दीजिए इसके बारे में क्या रिलेशन होगा, क्या रिलेशन रहेगा इसके बीच में, R1 एंड R2 के बीच में रिलेशन पूछ रहे हैं आपसे। Diameter of a tube well is R1 and that of an open well is what, R2. What is the relation? यार open well and tube well भाई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए इसमें बिल्कुल भी आपको। Yes, so that will be what, C, ठीक है, R2 will be more than the R1. Open well ज्यादा डाया होता है ट्यूबवेल के कंपैरिजन में, so R2 will be more than R1. Yes, R2 will be more than R1. Now next है भाई आपके पास में, next will be what, next आ गया, yes answer this, NWDA JE 2019, the irrigation water added to the land by means of the gravity flow indicates which of the follow, which of the following type of the irrigation. बताइए इसके बारे में, आंसर दिस प्लीज, क्या होगा? बार बार हो रहा है वो, बता दीजिए यार एक बार। अभी क्लियर है नेट का इशू, थोड़ा सा टेक्निकल पता नहीं क्या प्रॉब्लम चल रहा है यार नेट का ना, अभी क्लियर हो गया है अभी, आई थिंक शायद अभी क्लियर हो जाएगा, अभी अभी ठीक है, चलिए अभी क्लियर है। आओ फिर से भाई वापस आओ फिर से, देखो फ्लो में अगर ऐसी छोटी छोटी परेशानियां तो आती रहेंगी लाइफ में, सो मतलब इन सब चीजों की वजह से जाओगे थोड़ी, ऐसी दिक्कतें तो हजार आएंगी आपके पास में। चलो ठीक है, सो बने रहे एंड तक। अभी क्वेश्चन बहुत सारे और भी हैं, मैंने आपको बोला आज बहुत सारे क्वेश्चन लेके आ रखा हूं।
मीटिंग हो पाएगा फिर नेटवर्क।
चलिए अभी क्लियर हुआ, थोड़ा सा प्रॉब्लम चल रही है नेट का ना, बताइए आंसर दिस प्लीज। चलो अब ठीक है, होपफुली अब सही रहेगा। The main stabilizing force for the gravity dam, क्या होगा stabilizing force for the gravity dam? ये सबको पता है यार, D will be the correct answer. Self weight होता है, self weight is a stabilizing force for the gravity dam, self weight is a stabilizing force for the gravity dam. Okay, so next question आ रहा है भाई आपके पास में, next will be what? Next question है, answer this please. The field capacity of a soil depends on what? Uttarakhand combined AE में पूछा गया था फिर से 2007 में, बता दीजिए इसके बारे में, इसके बारे में बताइए एक बार ना, चेक करिए। The field capacity of a soil depends on what, किस पे डिपेंड करती है फील्ड कैपेसिटी? आंसर सी कर रहे हैं मोस्टली सभी लोग ना, चलिए ठीक है, yes C is the correct answer. दोनों पे डिपेंड करती है, both capillarity and the porosity, both capillarity and the porosity. चलिए ठीक है, सो, चलो भाई नेक्स्ट पे चलते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के जो पास में आ रहा है, next will be what? Next question है भाई ये, बताइए जरा, नॉन कंजम्पटिव एक्चुअली है ना, आर नहीं आएगा यहाँ पे। Non consumptive use of water is in the case of the, क्या होगा इसका आंसर? अगेन उत्तराखंड एई 2012 में पूछा गया था, उत्तराखंड एई 2012 में पूछा गया था आपके पास में क्वेश्चन। जस्ट आंसर बता दीजिए इसके बारे में, क्या आएगा देखिए जरा चेक करके। Non consumptive use of the water is in the case of the hydro power generation, city water supply, fire fighting या फिर ऑल ऑफ द अबव। ए, चलो ए कर रहे हैं answer, yes A will be the correct answer. Hydro power generation ना, the answer will be what? A, that is hydro power generation, hydro power generation. Okay, so next question है भाई आपके पास में, नेक्स्ट क्या आ रहा है आंसर निकल के, नेक्स्ट क्वेश्चन है, याद रखिएगा इंपॉर्टेंट है, हाइड्रो पावर जनरेशन। चलो नेक्स्ट है आपके पास में भाई, नेक्स्ट विल बी व्हाट, इसके बारे में बताइए। एमपी व्यापम सब इंजीनियर 2017 में पूछा गया क्वेश्चन है, देखिए क्या होगा answer this please, try to answer this. Mayer's formula is an empirical formula used to determine the, किसके लिए यूज करते हो आप मेयर्स फॉर्मूला? मेयर्स फॉर्मूला किसके लिए यूज करते हैं बताइए? मेयर्स फॉर्मूला बताइए भाई किसके लिए यूज किया जाता है? यार मेयर्स फॉर्मूला पूछ रहे हैं। चलो यूज फॉर द इवेपोरेशन, याद रखना मेयर्स फॉर्मूला यूज करते हैं किसके लिए? मेयर्स फॉर्मूला यूज किया जाता है भाई आपका इवेपोरेशन को डिटरमाइन करने के लिए, use to determine the evaporation, you Mayer's formula use to determine the evaporation. चलो सो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास में जो आ रहा है, next question will be what? Next to the question है आपके पास में भाई, yes answer this please. RRB JE फिर से पूछा गया 2014 में क्वेश्चन है, the grade M25 of the concrete would approximate refers to the mix. देखिए इसके बारे में क्या होगा, Answer this. 1 3 6 1 2 4 1 1 2 1 4 8. Voice बहुत कम आ रहा है आपका। अभी क्लियर है वॉइस? वॉइस का क्लियर है सबको? चलो आंसर सी बता रहे हैं। Yes definitely answer will be C. सबको पता है भाई 112 होता है किसके लिए? 25 के लिए। 112 होता है 25 के लिए। ओके ठीक है, करेक्ट है। सो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं भाई। नेक्स्ट द क्वेश्चन आप लोगों के जो पास में है, नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है सामने कौन सा? यस, इसका बताइए। Haryana SSC JE 2018, what is the full form of the IMD? IMD का पूरा नाम क्या होता है? आईएमडी का फुल फॉर्म क्या है ये पूछ रहे हैं आपसे, बताइए इसके बारे में एक बार जरा। What is the full form of the IMD? Answer this please. IMD full form, yes. चलिए सभी लोग आंसर सी कर रहे हैं, यस करेक्ट है। Indian Meteorological Department, that will be equal to what? Indian Meteorological Department is the full form of the IMD. IMD का फुल फॉर्म होता है Indian Meteorological Department. So next question भाई आपके पास में आ रहा है, next the question will be what? जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, यस इसका बताइए एक बारी। SSC JE 2019, which technique of the water distribution in the farms is also called as a trickle irrigation? Trickle irrigation और किसको बोलते हैं ये पूछ रहे हैं आपसे, चेक करिए इसके बारे में एक बार ना, आंसर फास्ट। चलो सी बता रहे हैं सब लोग ना, drip irrigation. Obviously yes, C is the correct answer for this. Yes, drip irrigation actually. चलो answer will be what? C, that is drip irrigation, that is drip irrigation. Okay, so next question पे चले भाई। नेक्स्ट है आपके पास में, yes answer this, DMRC JE, DMRC JE 2018, the terms initial regime and the final regime are used in, in which of the following theories? Are used in which of the following theories? किस थ्योरी में यूज करते हो आप initial and the final regime? Channel theory, Kennedy theory, Lacy theory या फिर रिजाइम थ्योरी? चलिए भाई आंसर बताइए इसके बारे में ना। लेसी थ्योरी। चलो सबको पता है क्या होगा भाई आपके पास में, answer will be what? C, that is Lacy's theory. क्या होता है आपके पास में, लेसीज थ्योरी यूज की जाती है। Yes, the correct will be what? Lacy's theory. Lacy's theory is the correct answer for this. चलिए भाई नेक्स्ट आपके पास में क्या आया भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई, नेक्स्ट विल बी व्हाट? चलो इसका बता दो यार फिर से, उत्तराखंड जेई 2015 का क्वेश्चन है, बता दीजिए। The specific yield and the porosity इतना दिया है, स्पेसिफिक रिटेंशन आपसे पूछ रहे हैं कितना होगा, what will be the value of the specific retention? Specific retention बताइए भाई कितना होगा।
सी। चेक करिए भाई कितना होगा। बबलू कुमार 20 बता रहे हैं, बाकी क्या होगा, बाकी लोग क्या कहते हैं, डी बता रहे हैं। चलो ठीक है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। या सिंपल सी बात है यार, आपको सबको पता है specific yield plus specific retention कितना होता है, retention is equal to what, porosity होता है। इसने आपको क्वेश्चन में क्या दे रखा है भाई, आपने इस, इसने क्वेश्चन में आपको स्पेसिफिक यील्ड दिया है 30% एंड पोरोसिटी दिया है कितना, 50%। सो स्पेसिफिक रिटेंशन कितना हो जाएगा आपके पास में, 50 minus 30% that is equal to what, 20% हो जाएगा ना, यानी कि answer will be what, D will be the correct answer. Yes, चलिए सब बढ़िया बता रहे हैं बिल्कुल। Option number D is the correct answer for this, option number D is the correct answer. Yes, so next पे चलते हैं भाई। नेक्स्ट टू द क्वेश्चन जो आप लोगों के पास में है, नेक्स्ट विल बी व्हाट, चलो इसका बताओ जरा एक बारी, which process is not used in the manufacturing of the concrete, which process is not used in the manufacturing of the concrete, which process is not used in the manufacturing of the concrete, just answer this please. B, D बता रहे हैं, चलो ठीक है, वेरी गुड, यस सबको पता है इसके बारे में यार, बस स्टेप्स प्रॉपर याद रखिएगा कौन कौन से स्टेप्स होते हैं। चलो डी आंसर कर रहे हैं, yes answer will be what, D, that is removing, that is removing actually, that is removing, ठीक है, चलो बहुत बढ़िया। सो भाई नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट आपके पास में जो क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन, अच्छा यार जस्ट सो बेसिकली जस्ट ये आपके पास में सेशन था जिसके हमने कुछ क्वेश्चन डिस्कस करे। नाउ मैं आपको कुछ पॉइंट्स बताता हूं। देखो अभी एक और फाइल मेरे को जस्ट आप 2 मिनट दीजिएगा, ठीक है, आप मुझे 2 मिनट दीजिएगा, मेरे को एक्चुअली यहाँ पे इसका लिमिटेशन होता है कि आप मैक्सिमम नाइनटी, नाइनटीन, नाइन, नाइनटी नाइन पीपीटीज बेसिकली एक, एक साथ यूज कर सकते हो। उसके बाद में मेरे को दूसरा फाइल इंपोर्ट करना पड़ेगा। सो जस्ट आप मेरे को प्लीज 2 मिनट दीजिएगा, ठीक है, जस्ट गिव मी 2 मिनट्स। बाकी इन दी एंड जस्ट एक बेसिक, ठीक है, जस्ट एक बेसिक आपके पास में अनाउंसमेंट है कि अगर आप किसी भी तरह के ऑफलाइन बैच के लिए जाना चाहते हैं so you can just simply call on these numbers. Offline batches भी हमारे चल रहे हैं, ठीक है, ऑफलाइन बैचेस भी हमारे चल रहे हैं। अगर किसी भी तरह का आपका कोई ऑफलाइन से रिलेटेड है क्वेरी है, आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो इन नंबर्स पे कॉल कर सकते हैं। बाकी इससे अलावा जस्ट गिव मी 2 मिनट्स। अरे अभी खत्म नहीं हुआ है भाई, अभी सेशन खत्म नहीं हुआ है, सेशन नॉट फिनिश्ड, अभी फिनिश नहीं हुआ है, जस्ट रुको थोड़ी देर, 2 मिनट जस्ट, ठीक है, just give me 2 minutes please, कहीं मत जाइएगा, अभी और भी क्वेश्चंस हैं, अभी और भी है, ठीक है। So just give me 2 minutes, अभी सेशन खत्म नहीं हुआ है, ठीक है, जस्ट मेरे को 2 मिनट दीजिए, मैं यहाँ पे फाइल एक जरा बेसिकली इंपोर्ट करने दो फाइल ना, प्लीज 2 मिनट देना मेरे को, ठीक है।
Answer this please. बताइए भाई, अभी क्लियर है? वॉइस क्लियर नाउ? आ रही है वॉइस क्लियर? यार सब लोग वापस आ जाओ भाई, देखो मत जाओ अभी, क्वेश्चन बहुत सारे हैं आप लोगों के पास में। सॉइल करवा दो सर विद एक्सप्लेन प्लीज। ये संतोष कुमार, सॉइल का बिल्कुल बेसिकली सेशन लेके आया जाएगा ना, उसमें आपको बेसिकली अगर आपका ऐसा है तो ऐप पे, ऐप पे आप जा सकते हैं, Engineers Success ऐप पे आपको वहां पे सारे के सारे थ्योरी लेक्चर्स मिल जाएंगे हमारे जितने भी सॉइल मैकेनिक्स के हैं। आप Engineers Success ऐप डाउनलोड करें प्ले स्टोर से, वहां पे आपको सा-, आपको सारा का सारा सॉइल मैकेनिक्स का थ्योरी मिल जाएगा। ठीक है, सो भाई आ जाइए सब लोग जल्दी ना। चलिए एवरीवन कम फास्ट। देखो फिर से आपके पास यार क्वेश्चन बहुत सारे हैं, मत जाइए अभी, बहुत सारे क्वेश्चन आपको आज दिखाई देंगे। प्रॉमिस किया था कि भाई लगभग डेढ़ सौ के आसपास क्वेश्चन करवाऊंगा, तो डेढ़ सौ के आसपास आज लेकर आ रखा हूं। बस आपका है कि एंड तक बने रहिए आज हमारे साथ जस्ट। ठीक है, जो भी लोग गए हैं, देखो प्रॉब्लम तो बहुत सारी आएंगी, ऐसे नेट का प्रॉब्लम हो जाएगा, कभी इलेक्ट्रिसिटी का प्रॉब्लम आ जाएगा, but it does not mean कि आप ऐसे जो भी कर रहे हो उसको छोड़ दोगे बीच में। ठीक है, सो जस्ट कम फास्ट। चलिए आंसर करिए, फिर इसका ज्यादा डिले नहीं करेंगे। Try to answer this please. इस क्वेश्चन का आंसर करो, स्पीड बढ़ा दो सर प्लीज। यस बिल्कुल Subodh Bhatt, answer this please. चलिए सो आंसर बता रहे हैं सब लोग, बी बता रहे हैं। Yes the point is simple, आप सबको पता है कि भाई क्या होता है, कोर वाटरिंग कहते हैं इसको। इसको क्या बोलते हैं, that is called as a core watering. चलिए core watering. Now so next question आप लोगों के जो पास में आ रहा है भाई, next will be what, answer this please. M L, L M R C A E 2017, try to answer this. L M R C A E 2017, बताइए आंसर क्या होगा इसका। The safety walls of a dam is its, the safety walls of a dam is its, क्या बोलते हैं इसको? Answer fast. Safety walls of a dam क्या कहलाता है? ए। चलिए ठीक है, बहुत बढ़िया भाई, आंसर ए कर रहे हैं सभी लोग। या याद रखना that is called as spillways, spillways are called as the safety walls of a dam. चलो ठीक है, सो भाई नेक्स्ट पे चलते हैं, let's move to the next to the question. Next question आपके पास में आ रहा है, नेक्स्ट विल बी व्हाट, इसके बारे में बताइए। In an earth dam the phreatic line is, SSC JE 2015 का क्वेश्चन है, हरियाणा, बताइए answer this please, answer this please, answer this please. The in an earth dam the phreatic line, the phreatic line will be what? A, चलो ए बता रहे हो आंसर, ठीक है, मोस्टली लोग आंसर कर, सर रोज होगी क्लास, यस चलिए ठीक है, very good, answer will be what? A, parabolic होता है, ये सब आपको पता है, this is clear to everyone, सबको ये चीज पता है। सो भाई नेक्स्ट पे चलते हैं, let's move to the next to the question. So next question भाई आप लोगों के पास में आ रहा है, next will be what? So next question है भाई आपके पास में, yes answer this please. Base period दिया हुआ है आपको, ड्यूटी दे रखा है आपको, भाई आपसे क्या पूछा है, डेल्टा पूछा है, आंसर दिस, क्या आंसर आएगा बता दीजिए एक बार इसके बारे में ना। Yes everyone try to answer this please, what is the correct answer for this? B बता रहे हैं, बाकी लोग क्या कहते हैं इसके बारे में? आकाश का आंसर ए है, करण का भी आंसर ए है। यार द पॉइंट इज सिंपल, देखो सिंपल सा पॉइंट है आपके पास में कि भाई delta is equal to what, 8.64 into B by D, this is the relation. यहाँ पे जस्ट आपको क्या करना है, वैल्यू पुट करना है इनटू बी, बी कितना दे रखा है भाई आपको, 100 दिया हुआ है, एंड डी कितना दिया है आपको भाई, 1400 दे रखा है, 1400 दे रखा है। Now on solving this particular calculation, अगर आप इस कैलकुलेशन को सॉल्व करेंगे तो आपके पास में कितना निकल कर आएगा, यस चलिए ठीक है। So this is clear, just एक रिलेशन से याद रखिएगा आप ना, जस्ट रिलेशन याद रखिएगा, बाकी तो सारा आपका जस्ट कैलकुलेशन का खेल है। सो भाई नेक्स्ट पे चलते हैं, let's move to the next to the question. भाई नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास में जो है, next question will be what, yes next to the question है आपके पास में, yes answer this please, NWDAJE 2019 का क्वेश्चन है। The canal aligned on the watershed, natural watershed is called as what, क्या बोलते हैं इस कैनाल को, what is the name of this canal, देखिए इसके बारे में। चलो ए आंसर कर रहे हैं मोस्टली सभी लोग ना।
Yes, the point is simple, that is called as a watershed actually. सबको ये चीज पता है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा, keep the point in your mind. So next पे चलते हैं भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास में जो आ रहा है, next will be what, next to the question will be what, next है, next next next, yes UK AE फिर से 2012 का क्वेश्चन है, उत्तराखंड एई का। With the increase in the quantity of the water, water supplied, yield of most crops. Answer this please, answer this please. With the increase in the quantity of the water supplied, the yield of most of the crops. बताइए इसके बारे में। Increase up to a certain limit, continuously decrease या फिर continuously increases, none of the above. चलो ठीक है, आंसर कर रहे हैं सभी लोग B, yes, increases up to a certain limit, increases up to a certain limit. Okay, so next question है आपके पास में, यस नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है भाई आपके पास में स्क्रीन पे सामने। चलो इसके बारे में बताओ, a gravity dam may fail due to, again Uttarakhand AE 2012 का क्वेश्चन है, बता दीजिए इसके बारे में। Try to answer this, try to answer this. A gravity dam may fail due to overturning, overstressing या फिर स्लाइडिंग या फिर ऑल ऑफ द अबव। चलिए डी बता रहे हैं, यस करेक्ट है, सभी लोग डी बता रहे हैं, सबको पता होना चाहिए gravity dam may fail due to because of the following reasons, because of the following reasons. Okay, so next पे चलते हैं भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के पास में जो आ रहा है, next will be what, yes next question है भाई आपके पास में, नेक्स्ट है, नेक्स्ट नेक्स्ट, यस इसके बारे में बताइए। Again Uttarakhand paper second JE 2015, SJVNL JE 2018 का क्वेश्चन है, बताइए इसके बारे में। The moisture content of the soil after the free drainage has removed most of the gravity water is called as what, क्या बोलते हैं इसको, बताइए इसके बारे में। What is the correct answer for this, what is the correct answer for this? A. चलो सभी लोग आंसर ए कर रहे हैं मोस्टली ना, yes A is the correct answer, that is called as a field capacity actually. इसको क्या कहा जाता है, that is called as a field capacity, इसको फील्ड कैपेसिटी कहते हैं। ओके चलो, सो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास में है भाई, next will be what, next है यस, इसके बारे में बताइए। यूके एई फिर से 2012 का क्वेश्चन है, देखो उत्तराखंड एई का। From the surface of the reservoir evaporation may be minimised by sprinkling. देखिए क्या होगा आंसर, सी, मीनाक्षी का आंसर सी है, यस ठीक है, चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया। एसिटाइल अल्कोहल ना, cetyl alcohol and acetyl alcohol are the chemicals basically जो आप यूज कर सकते हैं। ओके सो नेक्स्ट पे चलते हैं भाई। नेक्स्ट आपके पास में आ रहा है, next question will be what, next जो है, नेक्स्ट सो नेक्स्ट पे चलते हैं भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास में, which of the following method of the irrigation has a minimum wastage of the water? Again Jharkhand SSC JE का क्वेश्चन है, बताइए इसके बारे में। Try to answer this. C, चलो ठीक है, सी बता रहे हो ना, स्प्रिंकल इरिगेशन, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। The answer will be what? Sprinkle irrigation ना, yes, answer will be sprinkle irrigation. Sprinkle is irrigation is the correct answer for this, it is the correct answer for this. Okay so next पे चलते हैं भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने जो आ रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन होगा भाई आपके पास में, नेक्स्ट विल बी व्हाट। चलो इसका बताओ यार, थोड़ा सा यहाँ पे आई थिंक क्लियर हो जाएगा वैसे क्वेश्चन ना। And the population potential of a domestic sewage generalized in a generated in a town and its industrial sewage can be compared with a reference to the, बताइए इसका आंसर बताइए एक बारी। देखिए भाई क्या आंसर होगा इसका, answer this please. Their value, their relative density, their BOD या फिर पॉपुलेशन इक्विवेलेंट। यस, मीनाक्षी ने आंसर बी किया है, चलो बहुत बढ़िया, very good. Answer will be यार मोस्टली सभी लोग ए आंसर क्यों कर रहे हो भाई, आपने ध्यान से नहीं देखा है domestic sewage and industrial sewage को कैसे आप बेसिकली कंपेयर कर सकते हो, कंपेयर कैसे करते हो with the help of the population equivalent parameter ना, किस पैरामीटर की हेल्प से, पॉपुलेशन इक्विवेलेंट पैरामीटर की हेल्प से। चलो फिर नेक्स्ट पे चलते हैं भाई, let's move to the next to the parameter. Next है आपके पास में, next will be what, next question है भाई, इसके बारे में बताइए। A manhole is generally provided at each, a manhole is generally provided at each, manhole कहां पे प्रोवाइड करवाया जाता है, bent, junction, change of the gradient या फिर ऑल ऑफ द अबव। चलिए ललित परिहार ने तो वैल्यू भी बता दी है, बहुत बढ़िया, very good. Answer this please, manhole कहां पे प्रोवाइड करवाते हो? डी आंसर आ रहा है, चलो बहुत बढ़िया, वेरी गुड।
Okay, all of the above, all of the above, ठीक है, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। ओके चलो, सबको याद होने चाहिए सारे के सारे पोजीशंस ना। सो नेक्स्ट आपके पास में आ रहा है भाई, manhole is generally provided at each, at each. So next है भाई आपके पास में, next will be what, answer this please. The layout of the distribution system in which water flows toward the outer periphery, in which water flows toward the outer periphery. देखिए क्या होगा, टुवर्ड द आउटर पेरिफेरी। चलिए भाई, yes the point should be clear यार। आउटर, आउटर डायरेक्शन में तो रेडियल उसमें फ्लो करता है ना, रेडियल में फ्लो करता है किधर, आउटर उसमें, रेडियल सिस्टम में फ्लो करता है इन द आउटर उसमें। क्लियर है चीज ये? ओके सो भाई यस, नेक्स्ट पे चलते हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के जो पास में है, next the question will be what, Hindi में समझाते चलो। हाँ पूरन गुरंग कह रहे हैं हिंदी में समझाते चलिए सर जी। यार पूरन देखो, एक्चुअली अगर कोई भी किसी तरह का आपके पास में डाउट सेशन अगर आप लेना चाहते हैं किसी भी सब्जेक्ट से रिलेटेड, तो उसके लिए आप पर्सनली मैसेज कर सकते हैं। मैंने कॉन्टैक्ट नंबर आपको बताया हुआ है, ठीक है। यहाँ पे हम जस्ट जो भी हमारे एक तरह से एग्जाम पैटर्न के हिसाब से क्वेश्चन प्रैक्टिस करने की कोशिश कर रहे हैं कि immediately as soon as possible question आपके सॉल्व करने, आपसे प्रैक्टिस करने आने चाहिए क्वेश्चन बेसिकली ना। क्वेश्चन जैसे जैसे एग्जाम में आएंगे वैसे वैसे उसको इंस्टेंटेनियसली कैसे आंसर करना है, इससे रिलेटेड क्वेश्चन सेशन डिस्कस कर रहे हैं। डाउट सेशन हम आगे लेंगे अपना, ठीक है। चलिए सो नेक्स्ट क्या है आपके पास में भाई, next will be what, answer this please, answer this please. An air vessel, an air vessel is provided at the summit in siphon 2। बता दीजिए इसके बारे में भाई। देखिए क्या आंसर आएगा। एयर वेसल, एयर वेसल का मतलब क्या है, एक तरह से एयर वॉल के बारे में बात कर रहे हैं आपसे ना। To avoid the interaction in the flow, to avoid the interaction in the flow. चलिए भाई, सो नेक्स्ट आपके पास में है, नेक्स्ट द क्वेश्चन जो आप लोगों के पास में आ रहा है भाई, next will be what, yes answer this please. UP triple S C JE 2015 का क्वेश्चन है, UP triple S C JE 2015 का क्वेश्चन है, इसका आंसर कर दीजिए एक बारी।
देखिए क्या आंसर आएगा इसके बारे में बताइए एक बारी। The minimum angle between the axis of the weir and the canal head regulator क्या होता है? The answer should be clear, सभी को पता होना चाहिए भाई 90 डिग्री निकल के आता है, 90 से 110 तक होता है वैल्यू, 90 से 110 डिग्री तक वैल्यू होता है, सो आपको पता होना चाहिए 90 degree will be the correct answer. Minimum value कितनी हो गई, 90 हो गई। चलो सबको याद है, ओके। सो नेक्स्ट पे चलते हैं भाई, नेक्स्ट टू द क्वेश्चन आप लोगों के जो पास में आ रहे हैं, next question will be what? Yes यार ये क्वेश्चन थोड़ा सा इन्होंने हो रखा है चेंज, चलो इसके बारे में बताओ, answer this please. What is the surface area of a settling tank used for the design discharge of 1.5 meter cube per second? Assume, uh, depth overflow rate for the tank as the 40 meter cube per meter square per day. इसका बताइए एक बार ना भाई, सेशन को देखो लाइक करना, शेयर जरूर करना यार, मैक्सिमम बहुत एफर्ट लगाया है इसके पीछे, एंड ऐसे आते रहेंगे, लगातार सेशन आएँगे आपके पास में इस तरह के, ठीक है, कंटिन्यूअसली इस तरह के सेशन चलते रहेंगे आपके पास में ना। देखिए क्या आंसर आ रहा है भाई, बता दीजिए एक बार ना। 3240। किसी भी तरह का कोई क्वेरी है, डाउट सेशन है, कोई भी एक्सप्लेनेशन से रिलेटेड, उसके लिए आप अलग से मैसेज डालें, नंबर मैंने आपको ऑलरेडी बताया था लास्ट स्लाइड में, तो वो आपका अलग से अरेंज हो जाएगा। चलिए answer will be what, B बता रहे हैं आंसर। सिंपल सा पॉइंट आपको पता होना चाहिए भाई, सरफेस एरिया कैसे निकालोगे, सरफेस एरिया डिस्चार्ज कितना दिया है आपको 1.5 दे रखा है, एंड रेट कितना दिया है आपको, ओवरफ्लो रेट भाई दिया है 40, लेकिन ये डे में दिया है ना, आप इसको सेकंड में चेंज करेंगे कैसे, 24 इंटू 3600 से। So basically on solving this आपको क्या मिलेगा, 3240 के आसपास आपके पास वैल्यू निकल कर आएगी, 3240 के आसपास आपके पास वैल्यू निकल कर आएगी। So just keep the value in your mind, just याद रखिएगा, फॉर्मूला याद रखिएगा क्या होता है, discharge upon, uh, overflow rate, discharge upon overflow rate. So चलो भाई नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट आपके पास में जो आ रहा है, नेक्स्ट विल बी व्हाट, इसका बताइए एक बार जरा, answer this please, answer this. Which of the following process is adopted to remove the odor taste due to the volatile gases like hydrogen sulfide and the algae in the water treatment plant?
चलिए बी सबको पता है एरिएशन। एरिएशन का मीनिंग क्या होता है? To remove the volatile gases, ठीक है। गैसेस को रिमूव करना क्या कहलाता है आपके पास में भाई? एरिएशन कहलाता है। That is called as aeration actually. इसको क्या बोलते हैं? एरिएशन कहते हैं। So this is clear everyone, ठीक है, सभी को ये चीज क्लियर है। सो भाई नेक्स्ट पे चलते हैं, let's move to the next to the question. Next question आप लोगों के पास में आ रहा है, देखो नेक्स्ट क्या रहेगा आपके पास भाई? यस, सो नेक्स्ट है भाई, नेक्स्ट नेक्स्ट चलो इसका बता दीजिए। The sewer which receives the discharge of a number of the house sewers is called as what? क्या बोलते हैं इसको? इस सीवर को क्या बोलते हो? Answer this, a sewer which receives the discharge of a number of the house sewers is called as what? क्या कहते हैं इसको? चलिए बॉबी रावत भी बी बता रहे हैं, बी बता रहे हैं आंसर, यस बहुत बढ़िया यार, सबको पता होना चाहिए। लेटरल सीवर भाई, हाउस सीवर से डिस्चार्ज कहां पे पहुंचेगा? हाउस सीवर से डिस्चार्ज पहुंचेगा आपके पास कहां पे? हाउस सीवर से डिस्चार्ज पहुंचेगा कहां पे भाई आपके पास? सबको पता है कहां पे पहुंचेगा discharge, in the lateral sewer. Okay चलो भाई नेक्स्ट, नेक्स्ट पे चलते हैं, let's move to the next to the question. Next question आपके पास में आ रहा है, यस बताइए भाई इसके बारे में। The permanent hardness of the water can be removed by adding. Permanent hardness को रिमूव करने का क्या तरीका है? परमानेंट हार्डनेस को रिमूव करने का क्या तरीका है? परमानेंट को रिमूव करने का तरीका, permanent hardness of the water can be removed by D. Ramesh Dubriya D बता रहे हैं, चलिए ठीक है, बहुत बढ़िया, सबको पता है जिओलाइट प्रोसेस, जिओलाइट प्रोसेस। चलिए भाई ठीक है, सो वेरी गुड। सो यार बहुत बहुत ही अच्छा लगा आप सब लोगों का सपोर्ट देख के आज के सेशन में ना, बहुत अच्छा लगा आप सब लोगों का सपोर्ट देख के आपके सेशन में। इस तरह के नंबर ऑफ सेशन आपके पास आते रहेंगे, लगातार आते रहेंगे। बट यार लाइक करना, शेयर जरूर करना एज मैक्सिमम एज पॉसिबल, जितना हो सके। बहुत एफर्ट आप लोग भी दे रहे हैं, हम लोग भी कहीं ना कहीं आप ही के लिए दे रहे हैं, ठीक है। सो एक बात पे जस्ट, जस्ट आगे बढ़ने से पहले एक बारी, जैसे आप सब लोग जानते हैं नवरात्र चल रहे हैं आजकल, ठीक है, आपका एग्जाम भी आने वाला है। तो सभी लोग, सभी लोग इसी के बेस पे एक बारी जरा जब सब, सब, सब लोग कमेंट बॉक्स में जय माता दी लिखेंगे, ठीक है। सब लोग एक बारी कमेंट बॉक्स में जय माता दी लिखेंगे, फिर अपना नेक्स्ट के तरफ मूव करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। क्वेश्चन अभी खत्म नहीं हुए हैं, बहुत सारे क्वेश्चन बचे हैं अभी आपके पास में, अभी क्वेश्चन और भी बहुत सारे बचे हुए हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। बट सब लोग एक बारी कमेंट बॉक्स में, ठीक है, भगवान के नाम पे अभी जैसे चल ही रहे हैं, नवरात्र चल रहे हैं, तो जब सब लोग एक बारी जय माता दी लिखो, फिर आगे बढ़ते हैं आगे। यस एवरीवन, चलिए भाई एक बारी करिए जल्दी से जल्दी, ठीक है, फिर अपना आगे चलते हैं। सब लोग कमेंट बॉक्स में एक बारी जरा जय माता दी लिखें।
चलिए बहुत बढ़िया, वेरी गुड। एंड यार हार्ट भी शेयर करो भाई, क्वेश्चन बहुत सारे हैं, अभी खत्म नहीं हुआ है, आज बहुत लंबा सेशन लेके जाना है आप लोगों के लिए। सेशन लगातार आएंगे इस तरह के आपके पास, लगातार सेशन आते रहेंगे आप आपके पास। यस सचिन परमार, इन्वायरमेंट के वेटेज के बारे में मैं आपसे लास्ट में डिस्कस करूंगा अभी, ठीक है, तो आप एंड तक बने रहें जस्ट। ये प्रसादी तो चल रहा है आपके पास में, संदीप सिंह कह रहे हैं सर प्रसाद भी, प्रसादी तो चल रहा है आपके पास, यहाँ पे प्रसादी तो दिया जा रहा है। चलो भाई फिर से अपना नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, इसी तरह से बने रहे, अभी क्वेश्चन और भी बहुत सारे हैं, जाना मत कहीं भी, क्वेश्चन बहुत सारे सॉल्व करेंगे अभी। चलिए भाई वेरी गुड। चलिए भाई नेक्स्ट आपके पास में है, next will be what, answer this please, which of the following is the result of the disinfection of the water? Answer this please. Answer this. Which of the following is the result of the disinfection of the water? Which of the following is the result of the disinfection of the water? Just answer this. So ऐसे ही बने रहना यार एंड तक जस्ट ना, बहुत सारे क्वेश्चन अभी आपके पास आने हैं अभी और। चलिए बी बता रहे हैं सब लोग, killing of the bacteria, killing of the bacteria. चलिए भाई बढ़िया, क्या होगा, that will be equal to what, killing of the bacteria. Answer will be what, killing of the bacteria. ठीक है, चलिए सो नेक्स्ट पे चलते हैं भाई, let's move to the next of the question. Next question आप लोगों के पास में है, यस, इसके बारे में बताइए, the primary treatment of the sewage consist of removal of the floating materials, removal of the sand and the grits, removal of the organic matter, या फिर ऑल ऑफ द अबव। बताइए इसके बारे में, बताइए एक बार। देखो जय माता दी लिखते ही आपके पास जो भी नेट का इशू चल रहा था वो सब खत्म हो चुका है, नेट का इशू भी खत्म हो गया, इतनी शक्ति होती है। सो जस्ट तैयारी करते रहे आराम से एंड भगवान का नाम लेते रहे थोड़ी देर दिन में, ठीक है, डेफिनेटली आपका एग्जाम निकलेगा, मेहनत से तैयारी करते रहे जरूर। आंसर दिस प्लीज। नेट का भी प्रॉब्लम दूर हो गया आपके पास में ये सब करते ही। चलिए बताइए, yes D will be the correct answer ना। तो सबको पता है भाई प्राइमरी ट्रीटमेंट किस किस लिए करते हैं, for the removal of the all of these parameter, removal of the floating material, sand and the grits and the removal of the organic material. चलिए भाई ठीक है, बहुत बढ़िया। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई आपके पास में, next will be what, next है आपके पास में, नेक्स्ट क्या आ रहा है आपके पास भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन है, yes answer this please, the hardness of the water is caused by the presence of the following in the water. Hardness किसकी वजह से होता है? Answer this please, hardness of the water is because of the following, sodium and potassium.
चलिए ठीक है, वेरी गुड, आंसर बी कर रहे हैं सभी लोग ना, आंसर कर रहे हैं बी सब लोग, बहुत बढ़िया। सो नेक्स्ट पे चलते हैं भाई, let's move to the next of the question. Next question आप लोगों के जो पास में आ रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई, चलिए इसके बारे में बताइए। In practice the flow velocity adopted for the design of the grid chambers क्या होता है, जरा answer this please. Flow velocity adopted permanent और temporary, flow velocity adopted for the design of the grid chambers क्या लेके चलते हैं ग्रिड चैम्बर्स की डिजाइनिंग के लिए फ्लो वेलोसिटी बता दीजिए एक बार आंसर दिस। नितिन कटारिया का आंसर बी है, बी। करण रावत भी बी बता रहे हैं भाई, अप्रोक्सीमेटली 25 क्वेश्चन। यार वैल्यू आपको मैंने बताई थी भाई कितनी होती है, जीरो पॉइंट, लगभग आप मान के चलें कितनी वैल्यू होती है, 2 से लेके लगभग 0.3 तक होती है। So as per the given conditions आप किस ऑप्शन के साथ जाएँगे, बी के साथ जाएँगे ना, option number B will be the correct answer. चलिए भाई नेक्स्ट पे चलते हैं, let's move to the next to the question. Next आपके पास में आ रहा है जो नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई, नेक्स्ट विल बी व्हाट, इसका बताइए। Anti siphonage pipe is connected to the, anti siphonage pipe किससे कनेक्ट करते हैं आप लोग? Anti siphonage pipe is connected to the, देखिए क्या आंसर होगा, एंटी साइफनेज पाइप कहां पे कनेक्ट करते हैं भाई? आकाश का आंसर सी है, करण रावत भी आंसर सी बता रहे हैं, विश्वास। चलिए ठीक है भाई, बहुत बढ़िया। Yes, top of the P trap, so that will be what, top of the P trap. कितना आएगा आपके पास में, top of the P trap. चलिए सो नेक्स्ट पे चलते हैं भाई, let's move to the next of the question. Next question आप लोगों के जो पास में है, next will be what, next question आ रहा है भाई, next yes, which of the following process includes chlorination of the water above the break point? Answer this please. Which of the following process includes the chlorination of the water above the break point? क्या आंसर आएगा देखिए इसके बारे में। Yes, answer this D, D. चलिए बहुत बढ़िया, सबको पता है चीज, सुपर क्लोरिनेशन ना, that will be equal to what, super chlorination. बहुत अच्छा, so answer will be super chlorination, सबको ये चीज पता है। चलिए वेरी गुड। सो नेक्स्ट पे चलते हैं भाई, let's move to the next to the question. Next question आपके पास में जो आ रहा है, next will be what, next question है भाई, नेक्स्ट विल बी यस, इसका बताइए, the classification of the canals on the basis of the alignment, क्या बोलते हैं इसको बता दीजिए एक बार। उत्तराखंड पेपर जेई 2015 का क्वेश्चन है, Answer this please. Yes, D बता रहे हैं ना, चलो बहुत बढ़िया। यस, सबको पता है कि भाई कैनाल को क्लासिफाई कर सकते हो आप डिफरेंट डिफरेंट बेसिस पे, अलाइनमेंट के बेसिस में। So answer will be what? All of the above. तीनों क्लासिफिकेशन होते हैं, contour canal, watershed canal and the side slope canal, side slope canal. चलिए बहुत सही। सो नेक्स्ट पे चलें भाई, let's move to the next the question. Next question आपके पास में है, नेक्स्ट विल बी व्हाट? इसका बताइए, the pipe which is used to carry the discharge of the sanitary fittings like the bathrooms and the kitchens etc is called as what? क्या बोलते हैं इस पाइप को? Soil pipe, vent pipe, none of the above या फिर waste pipe? Answer this. What is the name of this pipe? A, A, Subodh Bhatt का भी आंसर ए है, चलो बहुत सही। यस, वेस्ट पाइप ना, चलिए क्लियर है। So this is clear to everyone, सभी को ये चीज क्लियर है। Now let's move to the next of the question भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं आपके पास में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास क्या आ रहा है देखिएगा। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई आपके पास, next will be what? Answer this please. The approximate percentage of the water in the sewage is, approximate percentage of the water in the sewage is, इसके बारे में बताइए एक बारी। सीवेज में अप्रोक्सीमेट परसेंटेज पूछ रहा है, वाटर के बारे में कितना होगा? A, try to answer this. Approximate percentage of the water in the sewage कितना होगा वाटर का परसेंटेज सीवेज में, ये पूछा जा रहा है। चलिए सी आंसर बता रहे हैं, बहुत सही, वेरी गुड। यस, सभी कोई चीज क्लियर है। 99.90%, 99.90%, 99.90% will be the correct answer ना। ओके चलिए ठीक है, करेक्ट है। सो भाई नेक्स्ट पे चलते हैं, let's move to the next the question. Next question जो आप लोगों के पास में आ रहा है भाई, next will be what? Yes, so next है भाई, इसके बारे में बताइए, the ozonation in the drinking water helps to remove the, Answer this please. The ozonation in the drinking water helps to remove the, क्या बोलते हैं इसको, किस चीज में हेल्प करेगा ओजोनेशन? ओजोनेशन मतलब ओजोन का एडिशन, ओजोनेशन मतलब addition of the ozone, addition of the ozone. देखिए क्या आंसर आएगा। चलिए बहुत सही, very good. Answer will be what? Micro organisms ना, answer will be what? Micro organisms. Okay so भाई नेक्स्ट पे चलते हैं, let's move to the next of the question. Next question आप लोगों के जो पास में आ रहा है, नेक्स्ट विल बी व्हाट? इसका आंसर बताइए भाई। Again Rajasthan SSB JE, a canal which is aligned at right angle to the contour, a canal which is aligned at right angle to the contour, क्या बोलते हैं ऐसे कैनाल को? अ, नितिन कटारिया, अगर कोई भी किसी तरह का कॉन्सेप्ट से रिलेटेड है तो उसको आप अलग से मैसेज कर सकते हैं, ठीक है, उसके लिए अलग से सेशन अरेंज हो जाएगा आपके पास जो भी डाउट प्रॉब्लम्स होंगे। यहाँ पे बेसिकली एक तरह से रैपिड क्वेश्चन प्रैक्टिस करने का कोशिश कर रहे हैं। चलिए सी आंसर बता रहे हैं सभी लोग, यस ठीक है। So answer will be what? See that is side slope canal, side slope canal. चलिए भाई नेक्स्ट पे चलते हैं, let's move to the next of the question. Next बताइए भाई, the pH of the fresh sewage usually क्या होता है? फ्रेश सीवेज का पीएच ये पूछा जा रहा है आपसे। PH of the fresh sewage more than 7, equal to 7, 0 या फिर लेस देन 7। बी मोर देन 7 ना, चलो ये भी बात सबको याद है, मोर देन 7 क्लियर है, it will be more than 7। चलिए बहुत बढ़िया, very good, more than 7, चलो ठीक है, वेरी गुड। नाउ नेक्स्ट पे चलते हैं भाई, let's move to the next. Next question आप लोगों के पास में है भाई, नेक्स्ट विल बी व्हाट? चलिए इसका बता दीजिए again, Uttarakhand paper 2 JE and N MRC, the weighted parameter of regime channel for a discharge of the 64 meter cube per second as per Lacey's theory will be what? क्या आंसर आएगा निकल कर? भाई मेरा थकना ना थकना तो आप पे डिपेंड करता है, आपकी तरफ से पूरा का पूरा अगर बेसिकली क्राउड बढ़ता रहेगा, पूरा रिस्पॉन्स आता रहेगा प्रॉपर तरह से, तो मैं थकने वाला नहीं हूँ, ठीक है। बस जस्ट आपका प्रॉपर पूरा प्रॉपर तरह से डेडिकेशन शो होना चाहिए, इंटरेस्ट शो होना चाहिए, बच्चे दिखते रहने चाहिए, कमेंट्स आते रहने चाहिए, और बीच बीच में जो भी जैसा भी सेशन लग रहा है उसके प्रति अप्रिसिएशन चाहिए, तो आराम से चलता रहेगा अपना, तो अपने को थकावट नहीं है बिल्कुल भी। So answer will be what? B. क्या आंसर आएगा इसका, चेक करिए जरा।
ठीक है सर, नहीं था क्या? Okay, answer will be what? B. सबको पता है भाई कितना होता है आपके पास में वेटेड पैरामीटर ना, it will be equal to what? 4.75 root Q. यहाँ पे अगर आप वैल्यू पुट करोगे तो कितना आएगा आपके पास में निकल के? 64। Yes, answer will be around what? 38 के आसपास निकल कर आ रहा है। चलिए ठीक है भाई, okay so very good. Now next पे चलते हैं भाई, let's move to the next of the question. Next question आपके पास में जो आ रहा है, next will be what? Next question है भाई आपके पास में, नेक्स्ट क्या है आपके पास? यस, चलो ये क्लियर है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास में है भाई, यस, इसके बारे में कर दीजिए answer. Traps are used in the household drainage system to, traps किस लिए यूज किया जाता है बताइए भाई, ट्रैप्स का पर्पस क्या होता है यूज करने का? चलिए आंसर ए कर रहे हैं सभी लोग, बहुत बढ़िया, सबको ये चीज क्लियर है, this thing is clear to everyone, सबको ये चीज पता है अच्छे से। चलो सो नेक्स्ट पे बढ़ते हैं भाई, किस लिए? For the removal of the gases, for the removal of the gases. Now next question आप लोगों के जो पास में आएगा, next will be what? Next question है भाई आपके पास में, नेक्स्ट है, यस आंसर करिए, चलिए बताइए इसके बारे में एक बार ना, try to answer this please, answer this. The ratio of the 5 day BOD to the ultimate BOD is, कितना रेशियो निकल के आता है लगभग? What is the ratio? B. चलिए बी आंसर कर रहे हैं सभी लोग, बहुत सही, very good. Yes, option number B will be the correct answer. Around मैंने चीज बताई हुई है कि 68% के आसपास वैल्यू होती है। सो, कितना हो जाएगा आपके पास? Answer will be what? Two by three, answer will be two by three. चलिए ठीक है, मैं इसका ध्यान रखूंगा, आगे ना साइड हो जाऊंगा। बाकी नेक्स्ट पे चलते हैं भाई, let's move to the next to the question. Next question आप लोगों के पास में आ रहा है, next will be what? Next question है भाई, नेक्स्ट, यस, चलिए इसका बताइए, in a B coli test the use of the green lactose bile is made in, is made in, इसका आंसर कर दीजिए। एक नया क्वेश्चन आप लोगों को यहाँ पे पता लग रहा है, try to answer this please. The presumptive test, the confirmed test, the completed test या फिर name of the test, none of the above, sorry none of the above. Answer this please. Ramesh Dubde answer A बता रहे हैं, चलो बाकी लोग क्या कहते हैं भाई? करण रावत भी आंसर ए बता रहे हैं, बहुत सही, वेरी गुड।
सर ए है। Yes, the point is simple, presumptive test, presumptive test. चलिए सभी कोई चीज क्लियर थी? ओके, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। नाउ नेक्स्ट पे चलते हैं भाई, let's move to the next to the question. Next question आपके पास में आ रहा है, next will be what? Next question है भाई, चलिए नेक्स्ट है, नेक्स्ट, यस। अच्छा इसका बताइए, the grease and the oil present in the sewage are removed in, किसमें रिमूव करवाते हो ग्रीस एंड ऑयल जो कि प्रेजेंट होता है सीवेज में? Answer this please. So C answer कर रहे हैं ना, बाकी सभी लोग चल बढ़िया, चलिए बहुत बढ़िया। यस, स्कीमिंग टैंक में रिमूव करवाया जाता है, they are removed in the skimming tank, they are removed in the skimming tank. So this is clear to everyone, सभी को चीज क्लियर है, they are removed in the skimming tank. चलिए फिर आगे चलते हैं, लेट्स मूव आगे। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है, नेक्स्ट, यस। चलिए भाई इसका बता दीजिए। अगेन ये मेरे ख्याल से फिर से लग रहा है मेरे को रिपीट हो गया question, so the question is repeated again. चलो इसका बताओ, कोई बात नहीं, फिर से रिपीट आंसर करो इसका, बताइए भाई, answer this please, try to answer this. B. चलिए बहुत बढ़िया, yes. So this is the questions. So ये था भाई आपके बारे में, ये जो था बेसिकली सेशन। अब जस्ट इन दी एंड मेरे को आज ये बताइए, आप लोगों के लिए बेसिकली इतने सारे क्वेश्चन आज हमने लेके आए। हमने लास्ट क्लास में बोला था कि भाई लगभग 150 क्वेश्चन डिस्कस करेंगे एंड इट्स अराउंड 150 क्वेश्चंस। आपके पास में लगभग कितने क्वेश्चन हो गए हैं? 150 क्वेश्चन हो गए हैं। अब जस्ट फाइनली मेरे को बताओ कि जैसा कैसा बेसिकली आप लोगों को सेशन लगा, मजा आया या नहीं आया? ऐसे बेसिकली अगर और भी आप लोग सेशन चाहते हैं कंटिन्यूअसली कि ऐसे सेशन चलते रहे आपके पास में, सो जस्ट कमेंट्स में मेरे को कमेंट करके बताओ। आगे मैं कंटिन्यूअसली आप लोगों के लिए ऐसे सेशन लेके आता रहूँगा या फिर कोई भी अलग-अलग टीचर आपके ऐसे सेशन लेके आते रहेंगे। बताइए भाई जस्ट एक बारी, just everyone answer this please. So बता दो भाई एक बारी सब लोग कैसा लगा सेशन आप लोगों को। अगर बेसिकली मजा आया, समझ में आई है चीजें, सो जस्ट एक बारी भाई लाइक करो, शेयर करो एंड हार्ट शेयर करो भाई बेसिकली Engineers Success के लिए, फिर हमारे लिए जिन्होंने बेसिकली आप लोगों के लिए ये सेशन अरेंज करवाया है। अगेन हमने बात की थी लगभग दो ढाई घंटे का सेशन रखेंगे, बहुत सारे क्वेश्चन करेंगे इस सेशन में आपसे। एनवायरमेंट, आपने हाइड्रोलॉजी, इरिगेशन, फ्लूइड मैकेनिक्स, हर एक, हर एक सब्जेक्ट के मेनली क्वेश्चन आपने डिस्कस कर लिए हैं। So basically the point is that ऐसे और भी बहुत सारे सेशन लेके आते रहेंगे। अब सबसे बड़ी बात है कि मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस के आप आंसर कर पा रहे हो, ये सबसे बड़ी बात थी आपके पास में यहाँ पे जो सबसे ज्यादा मोटिवेशन दे रही है।
यस, वही मैं आपसे बता रहा हूँ, नंबर ऑफ सेशन इस तरह के आपके पास आते रहेंगे, आप टेंशन ना लीजिए जब तक आपके पास एग्जाम चल रहा है। Engineers Success बेसिकली आप लोगों के लिए ऐसे सेशंस डेली डेली लेके अरेंज करता रहेगा। डेली डेली आपके पास फैकल्टी आएगी, क्वेश्चन विल बी डिस्कस्ड, ठीक है, क्वेश्चन सेशन रखेंगे। क्वेश्चन प्रैक्टिस करना ही आप लोगों के लिए इस समय सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। डेली डेली क्वेश्चन प्रैक्टिस करिए, 100, 200, 300 क्वेश्चन आपको प्रैक्टिस करने हैं एंड क्वेश्चन मिक्स प्रैक्टिस करो, अलग-अलग सब्जेक्ट्स को एक साथ कंबाइन करके मिक्स क्वेश्चन प्रैक्टिस करिए। So this is the point. Yes yes बिल्कुल आ, संतोष रावत, यस क्वेश्चन आते रहेंगे आपके पास में, डेली सेशन आते रहेंगे इसी तरह के। आप बिल्कुल भी बस आपको जस्ट क्या करना है, घर पे रिवाइज करनी है चीजें, मेहनत करनी है खुद से, बाकी हम लोग आपके साथ में हैं। कोई भी आपका कोई भी डाउट से रिलेटेड पॉइंट है या फिर आपके पास कोई भी आप थ्योरी लेक्चर चाहते हैं किसी भी तरह का, तो उसको आप सेपरेटली बता सकते हैं। आपके पास में ऑलरेडी मैंने नंबर शेयर किया था पहले भी, उस पर आप कमेंट करें, यहाँ पे कमेंट बॉक्स पे भी बता सकते हैं, उसको हम अलग से आपके लिए अरेंज कर देंगे। So this is about the today session. ये सारी की सारी बात आज हमने आपसे करी। बाकी इन दी एंड मैं आपसे बताऊंगा, देखो अगर किसी भी तरह का आपके पास कोई ऑफलाइन से रिलेटेड पॉइंट है, अगर कोई भी बच्चा ऑफलाइन के बैच के लिए जाना चाहता है तो या किसी भी तरह की आपकी कोई भी क्वेरी है, सो आप इन नंबर्स पे कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारा ऑफलाइन बैच भी शुरू होने वाला है, जैसा कि अभी बताया हमने कुछ देर जस्ट बेसिकली ऑफलाइन बैच भी आपके पास शुरू होने वाला है, ठीक है। मंडे से, मंडे से अगर कोई भी SSC JE या फिर GATE के लिए अपीयर होना चाहता है, ऑफलाइन क्लासेस लेना चाहते हैं, सो जस्ट आप किसी भी तरह की क्वेरी के लिए इन नंबर्स पे कॉल कर सकते हैं। सो ऑफलाइन बैच भी चलने वाला है हमारा। जिस तरह की थ्योरी के क्वेश्चन आज हमने यहाँ पे डिस्कस किए हैं, यही सब थ्योरी आपको क्लासेस में पढ़ाई जाती है। एंड ऑब्वियसली जो बच्चे लेक्चर कर रहे हैं, क्लासेस जिन्होंने की हैं ऑफलाइन में, वो ऑब्जर्व भी कर पा रहे होंगे कितना इजीली आपसे क्वेश्चंस हो जाते हैं। मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन मैंने आपसे वही डिस्कस करे हैं कि जो कि स्टेट्स में आए हुए हैं, अलग-अलग जेई एई एग्जाम में पूछे गए हैं, जिससे कि आपको ये आइडिया लगे कि कैसे बेसिकली आपके पास एई जेई में क्वेश्चन आते हैं, जिससे कि आप इस चीज से फैमिलियर हो पाए। इसीलिए मैंने आज ऐसे ही क्वेश्चन उठाए एई जेई के, जिससे कि आप फैमिलियर हो पाए क्वेश्चन के पैटर्न से, आपके एग्जाम में कैसे कैसे क्वेश्चन आने वाले हैं। इतना मैं आपको अश्योर कर देता हूं, नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपको इन्हीं से दिखाई देंगे। ये जो क्वेश्चन हम यहाँ पे करवा रहे हैं ना, बहुत सारे क्वेश्चन आपको as it is same to same दिख जाएंगे आपके एग्जाम्स में इन्हीं से। सो ऑफलाइन बैचेस के लिए भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। एंड ऑब्वियसली आपको भी पता है कि भाई एक प्रॉपर थ्योरी की नॉलेज आपको होना जरूरी होता है। सो वो प्रॉपर थ्योरी की नॉलेज आपको सिखाई जाएगी कहाँ पे, इन द ऑफलाइन बैचेस। तो अगर आप किसी भी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, जेई एई की, GATE की, इंजीनियरिंग सर्विसेज की, you can go for the offline batches as well. In the end में अगर आपसे आगे बताऊं तो भाई देखिए, ये point is that test series इस समय पे जरूर दें। मैंने जैसे कि बताया मिक्स क्वेश्चन प्रैक्टिस करें, टेस्ट सीरीज देना बहुत बहुत ही ज्यादा जरूरी है आप लोगों के लिए। तो टेस्ट सीरीज हमारी ऐप पे अवेलेबल है, Engineers Success app पे आप ऐप डाउनलोड करें प्ले स्टोर से एंड वहां पे जाके टेस्ट सीरीज दें। टेस्ट सीरीज दें, आपको बहुत फायदा मिलेगा। वही इस समय सबसे इंपॉर्टेंट नेसेसिटी है आप लोगों के लिए। इन दी एंड अगर बात करें ऑनलाइन एंड ऑफलाइन, आपके पास में दोनों कोर्सेज अवेलेबल हैं। And obviously I would suggest कि ऑफलाइन के साथ आप लोगों को जाने में ज्यादा बेटर रहेगा, कहीं ना कहीं अच्छा स्टडी माहौल बनता है। और ऑनलाइन चीजें हम क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए लेके चलते रहेंगे। अगर आप लोग कर सकते हैं ज्वाइन तो ऑफलाइन के साथ आपको जाना चाहिए।
बाकी ऑनलाइन अगर कहीं पे आप ऐसी जगह पर है जहां से नहीं आ सकते तो ऑनलाइन का भी ऑप्शन है हमारे पास में, उसको भी आप लोग यूटिलाइज कर सकते हैं। उसमें भी बहुत सारी अच्छे से चीजें आपको कराई गई हैं, उससे भी आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा। बाकी यूट्यूब पे हम ऐसे सेशंस लेके आते ही रहेंगे every day in basically question से रिलेटेड, ठीक है। और इन दी एंड अगर हम बात करें तो भाई बेस्ट इन उत्तराखंड, उत्तराखंड में तो Engineers Success के बारे में सबको पता है कि कहीं ना कहीं टॉप मोस्ट इंस्टीट्यूट है फॉर द SSC JE या फिर जितने भी आपके स्टेट एग्जाम्स होते हैं, ठीक है। सो ये हमारे पॉइंट थे। बाकी इन दी एंड में अगर आपसे बताऊं तो ऐप यार जरूर डाउनलोड करें, don't forget to download the app, app जरूर डाउनलोड करें सब लोग, ऐप जरूर डाउनलोड करें, बहुत सारी थ्योरी मिल जाएगी आपको कहां पे, ऐप पे। एंड यार चैनल जरूर लाइक करना, सब्सक्राइब करना भाई, ठीक है, जितना भी हो सके शेयर करना सेशन को भाई, बहुत मेहनत से करवाई गई है चीज, ठीक है। टेलीग्राम पे आप कनेक्ट हो सकते हैं हमारे साथ में, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे, एवरीवेयर वी आर अवेलेबल, हम हर जगह पे अवेलेबल हैं। एंड किसी भी तरह की कोई क्वेरी है so just call on these numbers, इन नंबर्स पे कॉल करिए किसी भी तरह की कोई क्वेरी है। So this is about the today session. बाकी आखिर में मैं आपके कमेंट्स पढ़ लेता हूं, जो जो क्वेरीज हैं उनका आंसर कर देता हूं। बाकी जो बता रहे हो आप, नेक्स्ट सेशन कब होगा सर? यस बिल्कुल, नेक्स्ट सेशन कागराज वर्ती ने पूछा है नेक्स्ट सेशन कब होगा। बिल्कुल डेली डेली सेशन आपके चलते रहेंगे, ऑनलाइन सेशन हमारे चलते भी हैं, एवरी इवनिंग हम सेशन बेसिकली कोई ना कोई फैकल्टी ले रहा होता है। सो आप, आप डेली अपीयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे कि आपको हर दिन की नोटिफिकेशन मिलती रहे, ठीक है। डेली सेशन होते हैं। बाकी इन दी एंड में अगर आपसे बताऊं मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन जितना आपको टाइम लगे करवा दो प्लीज। यस बिल्कुल Santosh Rawat, question definitely maximum से मैक्सिमम कराने की कोशिश हो रही है। आज भी अराउंड 150 क्वेश्चंस मैंने आपके पास में करवाए एंड आई थिंक ये बहुत बेनिफिशियल आप लोगों के लिए सेशन रहा होगा, ठीक है। अ, नितिन कटारिया, एक्चुअली जो हमारा सेशन था बेसिकली ये एक तरह से रैपिड क्वेश्चन से रिलेटेड था, जिसमें आपके पास रैपिडली क्वेश्चन करवाए जाए प्रैक्टिस। ऐसे सेशन भी हमने ऑलरेडी लिए हुए हैं चैनल पे, अगर आप देखेंगे जाके, जिनमें हमने क्वेश्चन के साथ कॉन्सेप्ट्स डिस्कस किए हैं बहुत सारे। सो, अगर आप हमारे प्रीवियस सेशंस को देखेंगे जाके जो हमने ऐप पे ले रखे हैं, या सॉरी यहाँ पे जो यूट्यूब पे हमने लिए हैं, उन सेशन को आप देखो, उनमें हमने क्वेश्चन के साथ कॉन्सेप्ट्स भी बहुत सारे डिस्कस किए हैं। तो यहाँ पे जस्ट हम जिससे कि एग्जाम से रिलेटेड, एग्जाम से कहीं ना कहीं फैमिलियर हो जाएं, आपके साथ स्क्रीन पे, स्क्रीन पे क्वेश्चन आते ही आप उसका इमीडिएटली आंसर करो। जस्ट इस तरह से रैपिड क्वेश्चन के लिए हमने सेशन रखा था मेनली ना। ऐसे भी सेशन ऐप पे पड़े हुए हैं जिनमें कि, या फिर यूट्यूब पे ऐसे भी सेशन हैं जिनमें क्वेश्चंस के साथ बहुत सारे कॉन्सेप्ट डिस्कस किए हैं। आप यूट्यूब चैनल पे जाइए हमारे Engineers Success पे, इसको सब्सक्राइब करें, वहां पे आपको मिल जाएंगी सारी चीजें ना वो। सो, चलिए, सो नेक्स्ट सेशन ऐसे ही सेशन करवा, यस बिल्कुल रमेश दुबड़िया, ऐसे सेशन चलते रहेंगे, ऐसे ही चलते रहेंगे। एनवायरमेंट मैराथन, यस बिल्कुल मोहसिन अहमद कह रहे हैं एनवायरमेंट का मैराथन, यस एनवायरमेंट का मैराथन आएगा आपके पास में। इवन एनवायरमेंट के मैंने ऑलरेडी आपसे बहुत सारे क्वेश्चन डिस्कस किए हैं। अगर आप इस वीक के सेशंस को देखेंगे तो लगभग 100 प्लस क्वेश्चन मैंने आपसे ऑलरेडी एनवायरमेंट के डिस्कस कर दिए हैं, ऑलरेडी 100 प्लस क्वेश्चन। तो आप उनको देखें जरा सेशंस को जाके, एनवायरमेंट के अच्छे अच्छे तरह के प्रॉब्लम मैंने वहां पे डिस्कस किए हैं, आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा उससे।
चलिए सर इरिगेशन और फ्लूइड के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, यस कुलदीप नोटियाल बिल्कुल इरिगेशन एंड फ्लूइड के भी आएंगे आपके पास में ना, आते रहेंगे इरिगेशन एंड फ्लूइड के भी सेशन, इसी में मिक्स भी किए हैं हमने, बाकी अलग से भी सेशन हो रखे हैं आपके पास, आप जस्ट यूट्यूब चैनल पे जाके चेक करें आपको मिल जाएंगे। सो इन दी एंड बाकी thank you everyone and all the very best and thanks for the support. Basically आप लोग बने रहे एंड तक, जितना क्राउड स्टार्टिंग में था एंड तक वही सेम क्राउड बना रहा, ये बहुत बड़ी बहुत बड़ी बात है, ठीक है। आप लोगों ने पूरा सपोर्ट किया तो हम लोग भी आपके तरह से बेसिक आपको पूरा सपोर्ट एक तरह से प्रोवाइड करने का कोशिश करेंगे। Every day we will try to arrange the best of the session जो भी हम कर सकते हैं आप लोगों के लिए। So just thanks for the support. बाकी अपना आगे मिलेंगे फिर नेक्स्ट सेशन में, जैसा भी होगा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा सब लोग ना, सॉरी हाँ यस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा जिससे कि आपको सारे नोटिफिकेशन मिलते रहें और कोई भी सेशन आप मिस ना करो। यस एग्जैक्टली बिल्कुल रमेश दुबड़िया सब होगा आपके पास ना, आप जस्ट बने रहें प्रॉपर तरह से, ठीक है। चलिए सो फिर थैंक यू एवरीवन, आगे मिलेंगे फिर अपने नेक्स्ट सेशन में। सब्सक्राइब करना है यार, लाइक करना, शेयर जरूर करना वही, ठीक है, अगर आपको अच्छा लगा। So we will meet again and good night everyone, thank you, thanks for the support. चलिए थैंक यू एवरीवन, चलिए thank you Ramesh Dubadia, thank you. चलिए thank you everyone, good night everyone and all the very best. पढ़ते रहे आराम से, रिलैक्स हो गए, कोई भी किसी तरह की प्रॉब्लम है सो आप पर्सनली भी कॉल कर सकते हैं, नंबर हमने आपको शेयर कर दिया है, ठीक है। चलिए थैंक यू एवरीवन।